और अपना परशे चलूए चे वाज़े आज मैं आपसे गबलोगीों के बिशेप बात करने वाला हूँ और दो दिन पहले जो बात मैंने किया था उसके बिशेप पर गबलोगीों की बात पूरी होने के बाद एक प्रश्रोत्तर का सत्र भी यहां रखा है आपको मालूम है दो दिन पहले है इस्टोरिया होटल में जब हम बात करने के लिए मिले थे तो समय की कमें होने के कारण विशेप तो मैंने आपके सामने रखा था लेकिन प्रश्रोत्तर नहीं हो पाथ है तो आज लगबं 50 मिनट के आसपास मैं आपसे बात करूँगा डवलूटी ओपर उसके बाद एक घंटे के आसपास हम प्रश्रोत्तर के लिए रखेंगे डवलूटी ओपर भी आप प्रश्रोत्तर सकेंगे और जो विशह मैंने दो दिन पहले आपके सामने रखा था उसके भी बात कर सकेंगे डवलूटी ओपर बात करूँ उसके पहले मैं आपको एक छोटी सी भूले का बता दू दुनिया में बहुत लंबे समय से व्यापार होता रहा है और व्यापार करने वाले देशों के आपस के संबन राजिमें तिक बात में बने हैं पहले व्यापार के संबने बने है दुनिया में जो देश बहुत सबह से व्यापार करते रहे हैं उनमें भारत हमेशा नमबर एक रहा है भारत का विदेश व्यापार अगर आप एतिहास सब्सक्रावे जूं को देखेंगे तो भारत का विदेश व्यापार लगबद 1200 से 1400 साल पुरान है छटी साथ मी शताबी में भारत का विदेश व्यापार बहुत अच्छे पैमाने पर होता था बहां तक के रिकॉर्ड्स अभी तक मिले हैं हो सकता है एक पोड़े दिन के बाद ऐसे भी रिकॉर्ड्स मिल जाएं जो बताएं कि भारत का व्यापार शाहिए 2,000 वर्ष पुरा ना मिसकता है भारत जैसे ही दुनिया का एक बहुत बड़ा देश है चीन उसका भी विदेश व्यापार बहुत पुरा है और चीन और भारत में मिलकर दुनिया के देशों में सबसे जादा व्यापार किया है अप्रीके देशों के साथ, अरब देशों के साथ और बाद में यूरोपिय देशों के साथ विदेश वियापार में और भी बहुत सारी देश हैं जो समय समय पर आते रहे हैं फिर खतम होते रहे हैं फिर आते रहे हैं ऐसे चलता रहा लेकिन दो देशों की उपस्कती बहुत लंगे समय तक रही है आप जानते हैं कि जब विदेश वियापार होता है तो उसमें कुछ जगbay भी होते हैं आपस के जगते हैं आज़ की दुनिया में पो टैक्स को लेका लिए एक डेशा सामन दूसरे देश की सीमा में जाता है तो जो सरकार है कि आपने लोगों की रक्षा करने के लिए अपने उध्योंगों को बचाने के लिए अपने व्यापार, अपने मार्केट को बचाने के लिए बाहर के आने वाले सामानों पर अक्सर कस्टम यूटी लगाते हैं इन कस्टम यूटी बदरती होती हैं कभी किसी देश ने 100 प्रतिशक लगाए तो किसी ने 200 प्रतिशक, किसी ने 300 प्रतिशक भारत एक ऐसा देश रहा जिसमें बहुत उचे समय तर बहुत उची कस्टम यूटी लगाते रखे थे अमिरिका ने मिं काफे दिनों तक ऐसा किया था करणाय ने भी जिए तै योज़ों ने भी जिए तो कस्टम यूटी के बहुत जगड़े होते हैं एक दूसरे जगलों क्या होते हैं quantitative restrictions के बहुत जगले होते हैं एक देश में आप कुछ सामान लेके गए तो उन्होंने कहा कि इससे ज़्यादा आप लीए लेख सकते लेचेंगे तो फिर जगले शुरू होते हैं तो अक्सर quantity को लेकर और टेक्स को लेता जगले होते हैं तो ये quantity और टेक्स के जगलों का लिप्तारा करने के लिए दुनिया के बहुत सारे जेशों ने आपस में विल बैटकर एक संस्था बनाई थी 1948 में वो संस्था का नाम था GAT Journal Agreement on Trade and Tariff ये संस्था बनाने के पहले की एक चोटी सी भटना आप सब को बता दूँ कि आपको मालूम है 1945 में दूसरा विश्योद खतम हुआ था 1949 में शुरू हुआ था 1945 में खतम हुआ था दूसरे विश्योद में सबसे ज्यादा बर्बादी यूरोप के देशों की हुई थी बहुत अप्लीख है थी यूरोप के देशों को Germany तो पूरा बर्बाद हो गया था France को बहुत नुक्सान हुआ था Britain को बहुत नुक्सान हुआ था Europe कе लगवर सभी देश जो मत नुक्सान हुआ था और थोड़ा बहुत नुक्सान हुआ था अमेरे का को भी भाथ हुआ था और अगर मानें Rus को हम ऐशिया में थोड़ा बहुत मानने था आपर는데 Rus को एकुछ हिसा एशिया में कुछ yearly रूख में निकाला था यूँ दिगड़गे की लिए और जो पैसा मुने वाइदा किया था कि हम वापस दे देंगे यूँ दे खत्म होने के बाद लेकिन वह भारत को कभी वापस नहीं मिला आज तक भी नहीं मिला और उस समय भारत के खजारे में ज्यादा पैसा था भी नहीं जो थोड आज भी महा पर है और वो संधी का अर्थ था नो और पैक्ट यूरोप के देश आपस में किसी के साथ यूद्द नहीं करींगे बाद में अमरीका पी उस में शाइमिल हो गया और अमरीका और यूरोप के देशों ने मिलकर टे किया कि हम एक पार बात पर भाहस किया कि अब इन देशों को फिर से जिंदा करना है यूरोप के देशों को और अमेरिका को भी अपनी इस्थिती अच्छी बनानी है तो क्या किया जाए तो इन देशों ने बिलकर टै किया कि वही हमको थोड़ा फ्री ट्रेड के ध्यान देना चाहिए आने जाने वाले सामान मुटत तरिके से एक दूसरे देश में आए जाएं जाएं तो शाहिद व्यापार बढ़ेगा उससे पूझी पैदा होगी पूझी पैदा होगी तो हमरी वर्यूभी कुछ कम हो सकती है उस जोगों के लिए स्थिती सुखर सकती है और दूसरा इस दोशों ने ये भी तै किया था कि हमको बहुर प्रोड़क्शन वाने बहुर इंडस्ट्री को थोड़ा बढ़ाना चाहिए हत्यारों को आगे लाना चाहिए तो इसमें पूझी बहुत है यूरोग और अमिल्का के देशों में आपस में जब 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 ऑट पक्त किया और उसके बाद एक नूसरा फैसला किया कि हमें हत्यारों का उपदन बढ़ना चाहिए तो एक प्रश्ण पैदा हुआ कि हम आपस में युदन नहीं करेंगे तो हत्यार नहीं पहुत है तो फिर हत्यार जोशने के लिए तीसरी दुनिया के देश जिनको दोर भागे से तीसरी दुनिया कहा जाता वैसे कोई तीसरी दुनिया है नहीं सब एकी दुनिया में रहतें तो यह तो developing countries थे इनको भी उन्होंने playground बनाना शुरू किया, battlefield बनाना शुरू किया और मैंने इस पर बहुत research किया है 1945 के second world war के बाद अमेरिका और यूरोप में कोई युद नहीं हुआ, अमेरिका और यूरोप की जमीन पर कोई युद नहीं हुआ, लेकिन गरीब दूशों की जमीन पर 345 युद हो चुके हैं 1945 से आज तक, latest जिसमें मैंने शामिल किया हुआ है इराफ का युद जो अगे भी चल रहा है 345 सुन्दों हो चुके हैं, और अर्बों खर्बों डॉलर के हतियार इसमें लिखे हैं और ये हतियार जालतर अमरीकी और यूरोपियन कमपनियों के हैं बहुत पैसा इनको मिला है और बहुत पैसा इनों में बना है जब ये बातें चल रही थी, तब एक बात और भी चल रही थी कि आर्दिक रूप से पूरी तरह जो देश तबाह हो गया है, इनको वापस खड़ा करना है तो इसके लिए कोई संस्था ऐसी बननी चाहिए, जो आसानी से कर्च दे सके हैं तो एक संस्था बनी उसका नाम रखा गया वर्ड बनी, जागट रिक विश्रु बनी पिर इसके इसनी संस्था बनी कि ताथका लिए किसी देश को मदब की जरूरत हो तो इसके लिए एक और संस्था बननी चाहिए, तो एक संस्था बनी I.M.F. International Monetary Fund फिर बना International Financial Corporation ऐसे करकर के कई संस्था बनी अंत में जो संस्था बनी, सबसे अंत में उसका नाम था गयट गयट का उद्देश में था कि देशों के बीच जो व्यापार चलता है, खासकर व्यापार, इसमें जो ज़वरों है, टैक्स के और कॉंटिटी के, उन ज़वरों का निक्तार होना था, कोई तो एक ऐसा प्रेटफॉम चाहिए तो उसके लिए ये बना था इस संस्था को जब बनाया गया, उनी सोड़तालेस में तो इसको बनाने वाले 23 देश था, गयट संस्था जब बनी तो उसके 23 देश, पाउंडर मेंबर्स कहीं, वो थे, उनमे से एक भारत था, भारत इसका मूल भूच सदस्थे था, बना जब संस्था उस दिन भारत इसका सदस्थे था, अमेरिका इसका इक सदस्थे था, उसी दिन, बिटोन इसका इक सदस्थे था उसी दिन, फ्रांस इसका इक सदस्थे था उसी दिन, जर्माई इसका इक सदस्थे था उसी दिन, चीन नहीं था, जपान नहीं था, कनाडा नहीं था, कोरिया नहीं था, इंडोने पाते थी, एक तो इन तेईस देशों का आपस का जो व्यापार है, उसमें टेक्स कम से कम हो, ताकि किसी दूसरे देश के व्यापार पर दुश्रभाव ना पड़े, और quantity के रिस्ट्रिक्शन से इस तर इसमें आई हैं, ताकि ये तेईस देशों की वस्तों का एक दूसरे दे देश मेंबर हो गए, तो कोई मिला के तरासी मेंबर हो गए फिर आगे और पाнач साल में धीर धीरे बढ़के नभवे से जाजा़ा मेंबर हो गए, फिर ऐसे इसकी संध्या बढ़ते लित ओए, आज अधर उसकी संक्या हम लेकर दूनिया के 126 देश संथ़ा के मेंबर है, ये देशों के बीच या दो से जादा देशों के निसो चीहासी तक यह संस्था बहुत अच्छे से काम करती लेकिन 1986 के बाद इस संस्था में एक तखीम आना शुरू हुई और वो तखीम क्या थी तो तखीम आई थी आपको याद में 1970 में और ये क्राइसिस होई थी दुनिया और ये क्राइसिस जो हुई थी उसमें आप सब जाहिते हैं उससे ज़्यादा तेरी दिदाम बहुत बड़ थे और इतने बड़ थे थे कि वर्ड एकॉनोमी खतम उने की स्थिती में आई थी तब उस देशों को इंटर्वीन करना करते हैं और वो आर्तिक मंदी सबसे ज्यादा अमरिका और योरोप तेशों की सरकारों के मंतुरियों ने आपस बैट और ये सोचना शूरू किया कि इस आर्तिक मंदी से जूजने के लिए क्या कि आचा है अमेरिका screen ऑ시 जांते हैं कि बेरोजगारी बहुत भी बाहरत की कोई भी सरकार आये और चली जाए बेरोज़गारी कभी मुद्दारी नी होता हमारे एक करोड़ लोग भी एरोज़गार हो जाए तो कोई सरकार घिरने का तो प्रश्म छोड़ो दो किसी सरकार के मन्तरी के पेट कपानी भी नीज़गा लेकिन उसी भारत का जो सहीयोती देश है अमेरिका विदेश ग्यापार नगेट का मेंबर भारत और गेट का मेंबर अमेरिका वहाँ बे हजारों भी बेरोजगार हो जाए तो राश्टोपती की कुरसी उपर नीचे होने लगती है और उनको जबाब देना भारी पड़ जाता है इस बार के चुनाओं में आपने देखा जॉन केरी सबसे जादा वोट लिया उसने सिर्फ इसी मुद्धे में आउट सोर्सिंग मुझे रोपना है क्योंकि अपरिका से रोजगार मेरे आप नहीं होना चाहिए यहीं बिक मुद्धे को लिखuit है बाकी सब मामलों में वो जॉर्ज मुष्ट साथ ही था टरैरिख्ड का मामला हो accomplी ओर ज्जोर्ड मुश्ट का यह उüğपीन है ़ोगी यह पर immczenie ऑखी सब एक ही मामले में मतमेर था हो आउट्सोर्सिक और आउट्सोर्सिक को लेकर आँप मालूम है जॉन केटी को सबसे जयदा बोड दी है पढ़े लेकिया मामरी थिए कि इस बार अभिम्लिका के चुनावों मैंने बहुत प्लोसरी अधियान एक इंवा उसके दो पड़े थी लिए किया है। हमारे रिए खत्रा बनने वाला है आने वाले समय में क्योंकि अर्डिका में आप्डियों की सेंख्याका कब बोड़ी तो ये प्रशन समय समय पर आता रहा है यहीं प्रशन 1980 में भी आया था अमरीका और यूरोप के देशों के सामने जब मंदी बहुत हो गई तो इन्होंने आबस में बैठकर तै करने का सोचना शुरू किया कि भई क्या करना है इस मंदी को रोपने के लिए रोज़डार बना रहे उठपादें ठीक से चलता रहे हमारे हम मंदी ज़्यादा ना बढ़े इसके लिए क्या करना तो यूरोप और अमेरिका के सब मंत्रियों ने एक स्वन से एक फैसला किया कि हमें developing countries का ज़्यादा से ज़्यादा मारकेट अपने लिए उपलब्द कराना है और ऐसे देशों का मारकेट उपलब्द कराना है जहां कि लोगों की थोड़ी purchasing capacity पिछले सालों में हो गई है अब आप जानते हैं कि ऐसे कौन से देश हैं दुनिया में जिनकी 50 साल में थोड़ी purchasing capacity capacity बड़ी है उसमें से सबसे नंबर एक है चीड, दूसरा है भारत, तीसरा है मलेशिया, फिर थोड़ा इंटोनेशिया, फिर आपका फिलिपिन्स, फिर थोड़ा थाइलेट, थोड़ा अगर चले तो अफरीका, अफरीका में नाइजिरिया, नाइजिरिया के परोसी कुछ देश, उडान, लीविया, फिर उसके बाद आने चलें तो लेटेन अमेरिका में सबसे ज़्यादा इमर्जिक, सबसे ज़्यादा पर्चिसिंग कैपसिटी जिस देश में बढ़ी है तो ग्राजी, फिर मैक्सिको, फिर ऐसे औरसे सब देश हैं, और दुर्भागे से इनी को सबसे ज़्यादा दुनिया में, जिन में पिछले 50 वर्च में एक वर्च बढ़ा है, जिसकी पर्चिसिंग कैपसिटी बढ़ी है, भारत में पिछले 50 साथ में 35-40 करोड लोगों का एक वर्च है, जिनकी पर्चिसिंग कैपसिटी बहुत अच्छी हुई है, आज की इस्तित और चीन में तो 70-80 करोड लोगों का एक वरग है जिसकी पर्चेसिंग के पसुरी बहुत अच्छी हुए तो यूरोप और अमेरिका के सब मंत्रियों ने आपस में बैट तर और उनके एक्सपर्स ने बैट करता है किया कि ये जो देश हैं इन में हमारे सामान की खपत होने की बहुत कोई जाहिश है अब ब्रश ने उठा कि इन देशों में सामान को और जादा खपत कराया जाए अमरीकी और यूरोपियन सामान ज्यादा इन देशों में विके तो इसके लिए रास्ता कहां से लिट लेगा कोई ने को तो लीगल फ्रेंवर्क बनाना पड़ेगा ऐसे तो ले जाके डब नहीं कर सकते रही तो सारी दुनिया में हिलामा होगा तो इन देशों ने तैय किया कि हमको गैट का इस्तेमाल करना है इन्हों ने शुरू किया तो 1986 में गैट का एक कॉन्फरेंस हुआ मैखसिको नामचा इन देश है मैखसिको देश का एक छोटा सा शहर है उसका नामें पूंटा दलेस्ट छोटा सा शहर है वहां पर एक ओन्फरेंस हुआ जिसमें सभी देशों को बुलाया गया और उनके सामने ये कहा गया पहली बात कि अभी जो गैट काम करता था पिछले क उर्जा और यूर्व की तरफ से सबसे पह्ले दाग्या कहा गया कि अब ये एक रैक्ट यूए ऋन्हें और घुल परकाम नहीं करेगा। तो उनकी तरफ से और बोदू उनकी बहुत दोस्ती रही है तो मैंने उनसे पूछा था कि फर्स कॉंफरेंस में क्या हुआ तो उनने का कि सबसे पहले मैंने प्रश्ण उठाया कि ये क्यों पुरहा है ऐसा गैट बना है दो बात के लिए इसी दो बात के लिए अब तक गैट ने काम किया है उन्टी सो च्छे अड़ताली से अब इसको क्यों बढ़ाना इसमें नए इशूज क्यों ना ना तो ये यूरोप और अमरीकी ब्लाथ इतना पौर्फुल था सुटला जी के शब्दों में कि उन्होंने कुछ सुना नहीं बात में ब्राजील नहीं ये प्रश्ण किया ब्राजील के बात इंडोनेशिया की तरफ से प्रश्णा आया पाकिस्तान की तरफ से प्रश्णा आया मलेशिया के तरफ से प्रशना है लेकिन अमरीकी और यूरोबी देशों के प्रतिमिदियों ने ये कहकर शांच कराया कि इससे दुनिया में और ज्यादा व्यापार बढ़ेगा और व्यापार बढ़ेगा तो आपको भी थोड़ा बहुत हिस्सा उसका मिलेगा बारत की प्रतिमिदी ने सीदे सीदे पुछा कि अच्छा ये बताईए कि अगर दूसरे बातों के लिए हम गयरट को खोलते हैं तो वो कौन कौन सी बात हैं तो अमरीका की तरफ से कहा गया कि गयरट में अब हम एभरी कल्चर को शामिल करेंगे खेती के विश्र को शामिल करेंगे फिर गयरट में हम पेंटर्ज इशूस को शामिल करेंगे ट्रे रिलेटे इंटर्टर्टर्टर्ट रॉपर्टी राइट्स को हम शामिल करेंगे फिर गयरट में हम सर्वेसिस को शामिल करेंगे तो प्रतिमिदियों की तरफ से ये रेजिस्टेंस आया कि हम इसको मानने वाले नहीं। प्रतिमिदियों की तरफ से ये रेजिस्टेंस आया किया। प्रतिमिदियों की तरफ से ये रेजिस्टेंस आया किया। प्रतिमिदियों की तरफ से ये रेजिस्टेंस आया। प्रतिमिदियों की तरफ से ये रेजिस्टेंस आया। जिसकी कॉप्यार भी मेरे पास है। तो ये रेजिस्टेंस पूछा कि क्या फाइदा होने वाला है गेट में अगर ये सारे इशूस आएंगे और भारत इसको मानता है। तो उनका दुनिया का व्यापार 400 अरफ डॉलर बढ़ेगा अगर गेट में ये सारे इशूस आते हैं तो। और भारत को कम से कम देश बारे अरफ डॉलर का फाइदा हो जाएगा। तो मैं नका वो कौन से छेतर हैं जिसमें भारत को फाइदा हो जाएगा। ये आप देरा बता दीजे क्या आपने कोई सर्वे किया है क्या। तो उनका ने की मेरा अनुमान है। मैंने का अनुमान तो मेरा इसका उल्टा है कि भारत को भी सर्व डॉलर का नुकसान भी हो सकता है। इसका कोई मतलब नहीं है कि अनुमान है। लेकिन बाद में दीरे-दीरे माहोल ऐसा बना और भारत के इंग मंतुरीं तो यहां से यहां तक एक दिल कह दिया भारत के मीडिया में, टेलिवेजर पे, सब्ज़ेक अख़वारों में वो इस्पेटमेंट चपा है, बैदर्स है उनो चॉइस. और यहां तक आगे में भारत सरकार ने 18-15-1994 को गैट करा साइन कर दिया, गैट करा साइन करने का माने अमरीका और यूरोप के देशों ने जो नए विश्य को गैट में लाने के लिए एक प्रपोजल बनाया था, जिसको गैट करार कहा गया, डंकल ड्राफ कहा गया, वो भार सरकार ने ये कहना शुरू कर दिया, कि अब तो हमने साइन कर दिया है, इसलिए अब हमारी मजबूरे है, हमको वो सम मानना है, जो इसमें लिखा गया है, जो भारत सरकार ने करार साइन किया, उसको सरकार ने साइन किया, और मुझे बहुत दुख के साथ ये बात कहनी करार पहले साइन गुआ बहस बात नहीं है तो भुआ पहले साइन गिशा है डोगली का मची वाजर उससे अच्छा चली का मुझे बहुत तती होती है। लेकिन मुझे ये कहना पनौई है। में शूर जादा होता है, वहस्सका कारण क्या है, कि भारत की संसत में आने-ाने थांसत बहुत साही तो ऐसे हैं, कभी स्कूल नहीं गए, कभी कॉलेज नहीं गए और 117 सामसद ऐसे हैं जो नोटिड हिस्प्रीशीटर हैं कभी किसी का जेव काटा है उन्होंने किसी का मरबर किया है किसी के साथ बलापकार किया है किसी के घर में ढखेती हैं टाली है और वो पार्लिमेंट के अब तो मिनिस्टर बंगे रखे हैं इसे भारत में करी मिनिस्टर है और हमारे दो दिन पहले एक ऐसे मंत्री को वाफस बुलाया है जिसके इखलाप वारंट जारी हुआ था जिसने दस लोग का मरबर करवाए तो अब फिर मंत्री बनाया है तो ऐसे मोड़ जब हमारी संसेट में जाएंगे इस क्वालिटी की इस पार्डिमेंट हो जाएंगे तो उन से आप इक्शामत करिए कि वो गैट करा आपकर कोई बात करेंगे पार्डिमेंगे की जी इपनाया जी इपने मारते आप जांते हैं थाफे संस्ताव भी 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 स्क्राइब करा है यह डिका और म्हों को ईपितर इंप?" उनको मैंने कहा कि आप किसी तरिया होता है कि देखो ये गट करार है इसका ज़रा अभिहास आप करिए कि इस अंसर में इस पर कुछ बहस होने वाली है प्रशनू होने वाली है तो जितने अन्पींज को मैंने लिया उसमें से 70 से 80 टकाने वाफस दे आप मैंने पूझा क्यों आप लाफस दे रहें उनका ये समस्ता नहीं है तो मैंने का इस ट्यूटर रखीजिए क्योंकि सरकार आपको जितनी सैलुरिंग जिती है उसमें इस अंगरे जी का अच्छा ट्यूटर आप रख सकते है तो ट्यूटर आपको बढ़ा लेगा तो उनका तो मैंने पर्सनली इसका अभ्यास करना करी किया अधस साल में अभ्यास करता रहा तब जाके हम मुझे मालूमें कि ये करार है क्योंकि ये एक चोटा सा करार है जिसमें तरी 578 पेज है लेकि इतना करार पढ़ने के लिए 22,000 पेज पढ़ने पढ़े हैं मुझे जो इसके र पर इसमें निखा हुआ है तो एक जब ये गैड बनाता है गैड के पहले एक संस्था थी उसका नाम था आईटी ओ इंटरनेशनल ट्रेड और्गनाइज़ेशन करते हैं वह संस्था पर एक तीन सार तीन सार चली थी लिग आफ नेशन बनाता है इनाटेव नेशन के पहले इसमें बहुत सारी प्रोमीजन है जो आईटी ओं के अनुसार है तो फिर इसमें कई प्रोमीजन है परिस कंवेंशन का उसमें लेकर है तो परिस कंवेंशन पूरा पढ़ना पढ़ा वो ही 1200 पेज का है परिस कंवेंशन तो ऐसे इसमें रेफरेंस है बहुत है तो रेफरेंस कम से कम भारत के सांसदों से अच्छी है, जो भारत के मेंबर ऑपार्लिमेंट थोड़ी बहता है, अन्रेजी मैं जानता हम क्योंकि काफे दिन अन्रेजी नो पर्ता लिखता रहां। कब मुझे दस वर्ष लगा तो इनसे मैं क्या पेक्षा कर सकता हूं कि ये समझेंगे, सुनेंगे, मालिए फिर मैंने इस बात को लेकर भारत की विरोक्रासी के बीच में एक कैम्पिंग चलाने की कोशिश की लेकिन सबका एक ही जवालवारा कि देखिये हम तो नौ करें हमारा मालिक तो ये पॉलिटेशियंस हैं ये जो आदेश करेंगा हम वही करने हैं हमें मालू है कि ये देश के हीप में नहीं है बहुत खराब है ऐसे भई यूरोक्रेट्स मुझे बिले नाम जी चाहूं तो मैं ले सकता हूं जैसे स्पी शुपला का तो मैंने नाम लिया एक बहुत अच्छे भारत में विरोक्रेटर है मुझकुन भुबे सरकार में उन्होंने मुझे कहा कि देखो राजी भारत सरकार ने भारत के लोगों को जान-मार खतम करने के लिए अग्रिमेंट साइन कर दिया, यह उनके शब्दे थे मुझकुन दुबे की मदद से और भी करी वीरोक्रेट्स को हैं मिला, उनने अच्छे-च्छे लोगों को बुला है, सुनी लरोडा, इस बड़े बुला है, बारक देश में, ऐसे बहुत सारी लोग हैं, कम से कम तीन सो सारी तीन सो बुला हैं जिनके मत में देश बगती है, देश भावना है, चाहते हैं कि कुछ अच्छा हो, लगिन वो कहते हैं कि हम तर नौकर हैं, पॉलिकिशिंस जो और गरे हैं, अमें बही तरना है, तो इस तरह से इस बेलग्राउन में ये एग्रिमेंट साइन हो गया, अब इस एग्रिमेंट की प्रॉब्लम्स क्या है, जो मैं आप से शेयर करना चाहता हूँ, सबसे बड़ी नहीं बनने के second paragraph में लेका हूँ, माने इस पूरे ड्राफ, ड्राफ का, गरेट एंग्रिमेंट का तब तक एक हिस्सा भी माना नहीं जाएगा, जब तक पूरा का पूरा आप नहीं मानते हैं, अरिभाद, इसका कोई हिस्सा छोड़ दो मैं दे सकते हैं, कि हिस्सा भारत के हिप से बहुत विरुत है, आप उसे छोड़ दो सुई करता ही है आपको तुओ । लेकिन मैं एक मिनट में उसका हिमिन अजिस्त आपको बता रहता हूं वो यह कहता है कि इस ड्राफ्ट का एक भी प्रोवीजन लागू करने में आपकी देश का कानूं, आपके देश का नियम और आपके देशों की व्यवस्थाइं आपको बदलनी पड़ें तो आप बदलिए आर्टिकल 16 कहता है, पहले चैप्टर का आर्टिकल 16 कहता है कि इस ड्राफ्ट के किसी भी प्रोवीजन को लागू करने में आपके देश का नियम, आपके देश का कानूं, बूल, रगुलेशन, एक्ट, तीम, आपको बदलने मुण तो बदलिए, ड्राफ्ट नहीं माने ड्राफ्ट का कोई प्रोवीजन आपको ऐसा लगता है कि भारत के सम्विदान के विरुद है, तो भारत का सम्विदान बदल नहीं थी, ये प्रोवीजन नहीं बदलिए, पहली बार, लो सिंगिल अलिमेंट अप जिस पाइट, ड्राफ्ट, पाइट, पाइट, देश का लंविदान कहता है कि ऐसा होना चाहिए, गैट कहता है नहीं, इसके विरुद होना चाहिए, तो गैट को मननें सम्विदान को छोड़े, हमारे देश की संसत्ते मानने जिए भारत के भले के ये कोई कानून बनाए, और वो कानून पचास साथ से चलता है, उसके पर गैट के सामने, इसका अर्थिय है कि पार्लेमेंट की सौवरेनिटी खतम हो गई अब गैट के सामने, इसका अर्थिय है कि एक जन्वरी 2005 जब से ये लावू होगा, उस दिन के बाद 15 अगस्त और 26 जन्वरी मनाना सिवाय जूटके और कुछ नहीं होगा, क्योंकि 15 अगस्त के बाद Government of India की हालत WTO के Municipal Corporation जैसी होने वाली है, मने WTO को मान लीजे बड़ी सरकार और उसका कोई Municipal Corporation और Union of India हो जाएगा, इसकी शर्ते हैं जो बहुत ही खराब हैं, इसमें मैं आपसे कहता हूँ 28 चेप्टर हैं, हर एक चेप्टर में 50, 60, 65, 70, 80 ऐसी ऐसी शर्ते हैं, हमें लागू कर नहीं हैं बारत देश में, अलग-अलग सेक्टर में ये शर्ते हैं, जैसे उदारें के लिए एक सेक्टर है, अबरी कल्चर सेक्टर, उसको टाइटूल किया रहा है, Agreement and Every Culture की पहरी ही शर्त बहुत खराब है, अमेरिकी में उसका सीधे हिंदी बतारों टाइम बचाने के लिए, वो शर्त ही ये कहती है, बारत या दुनिया के कोई भी देश के लिए, सबी देशों के लिए, कि आपकी देश में, हमारे जो सिग्नेट्री है, Agreement के, उन सबी देशों में, किसानों को मिलने वाली डायरेक्ट और इडायरेक्ट दोनों तरह की सबस्रीज मे हर साल कटोती करना, नेक्स परेंट आप में लिखा है, कितनी कटोती करना, 24% पर येर, बारत की सरकार किसानों को अगर कोई सबस्रीज दे रही है, तो हर साल उसमें 24% कम करना, जैसे मान लिए, हम 100 रुपई की सबस्रीज पर देशों के, पहले साल 24 प्रतिशत कम करना, अब पहले साल जो बची हुई है, उसका 24 प्रतिशत कम करना, तो तीसरे साल जो है, उसका 24 प्रतिशत कम करना, माने छे साल साल सबस्रीज खतम करना, हमारे भारत में क्या होता है, किसानों को दो तरह की सबस्रीज है, डायरेक्ट और इंडायरेक्ट, डायरेक्ट सबस्रीज क्या होता है जैसे अभी आप गुज्राइप में जाएं तो कपास जो है बादी सो रुपए को इंटल है इस समय नियूंतम समर्थन वो यह उसका जिए गोशिक किया जाता है ताकि किसान को नियूंतम मुनितों बिल सके तो अकसर यह होता है कि अंतराश्टी बाजार में नियूंतम इसको भारत सरकार spectrum सकशन करें जाता ही हमारा किसान जब खेती करता है तो यूरिया यहीशे को बहुत ज़ादा है और किसान खोड़ी सबस्थ कऱाया जाता है जैसे आप kanila बंदर पे आईए यूरिया बनाने का सबसे बड़ा कार्फाना है वहां टे टुंटली यूरिया बनाने का cost of production है, x factory price है, 800 रुपर, गुज्राइब के खिसानों को यूरिया मिल रहा है, 400 रुपर को उटल में, और गुज्राइब के पड़ोची खिसान है, जैसे महाराज़्य की खिसानों को मिल रहा है, 400 रुपर को उटल में, थोड़ा आधी चलने तो 470 रुपर को उटल म प्रूरे भारत के किसानों को यूरिया मिल रहें लेकर जो भारल भाता है शौहाँ आट-सर żad़ उतना में तो यह जो भाटा है वो सर्कार उताती है और इसको ऑखते हैं इंडारेक्ट सब्सक्री है इसमें जा होता है कि यूरिया बनाने वाली कंपनी को सरकार पैसा दे देती है। किसान को नहीं मिलता है, इसलिए उसको कहा जाता है इंटारिक सरसे। इसी तरह से भारत के सभी किसानों को विजली जो दी जाती है, वो बाजार से कम कीमत पे उपलगता है। आप अगर भारत में इंडस्ट्री चलाइए तो आपको विजली का भाव है, किसान को विजली का भाव दोनों में अंतर है। आपको हुसिंकार 5.5 रुपर यूनिट बिजली का बिल भरना पड़े और किसान को डिर से 2 रुपर यूनिट पर विजली मिल जाती है। तो बिली जोनी सस्ती है, यूरिया भी इए थी सुपर फॉस्ट्वेट सस्ता है। फिर किसान को अभी-कभी जनतुनाशच दवा की ज़वरत पड़ती है। वेस्टी साइट्स की वो काफी सस्ती है। बीट की जनत किसान को पड़ती है, वो भी थोड़े सस्टीडाई से। तो एक तो इंडाय सस्टीड दूसरी डाय है। मैंने भारत सरकार के बजट में से last year कैल्कुलेट किया कि भारत में किसान को सस्टीडी कितनी है। तो अगर डॉलर में मैं बात करूं तो को बिलियन का वर्ट की सबसिदी है भारत की खिसानों को और इसके पैरलें अमेरिका और यूरोप का वारन मैंने अधियन किया अमेरिकन गवर्मेंट और यूरोपीन गवर्मेंट भी अपने फार्मर्स को सबसिदी देती है अमेरिका को बजट में last year जो उनोंने subsidy आपने पार्मर्स को total subsidy उस 360 billion dollars है 360 billion dollars हमारे हाँ total subsidy is 4 billion dollar अमेरिका में 360 billion dollar तो उसके बाद Europe का तो उसके बाद Japan का अगर सब कुछ हो जोड़ दिया जाए तो ये subsidy is 600-700 billion dollar के आसपा से total अब उसके problem क्या है कि जब ये get karar sign हुआ तो भारत सरकार ने 15 December 1994 में जब ये सही किया अमेरिका ने उसके बाद में सही किया भारत में पहले सही किया अमेरिका ने बाद में सही किया लेकिन अमेरिका ने get karar सही करने से पहले एक काम किया तो अब चालाकी का चतु रहे था तो काम क्या किया? उन्होंने अपना सम्विधान बदल किया कि उसके बाद गयाट करा सब सम्विधान को उन्होंने इक्ट्रवीजन दाल दिया कि अमरीका की सरकार के द्वाराथ कोई भी अंतराश्प्रिय संती जो की जाएगी पार्लिमेंट के द्वारा पास किया हुआ कोई भी लॉव, सौवरिन लॉव है और वो कोई भी इंटरनाशनल ट्रिटी से बदला नहीं जारेगा। यह उन्होंने अपने संविधान संचोधन करके यह बातें संविधान के डाल एगर गेट करार साइं किया। संविधान संचोधन किया था ना समाजवाद शब्द डाला था। तो एक मार्की यह भी ढाल सकते हैं। कि भारत के कोई भी सरकार की की हुई अंतरराश्टी यह संदेग, संविधान के ऊपर नहीं हो सकते। हम भी यह कर सकते हैं लेकिन हम नहीं किया है। अमेरिका को देखकर जापान के अभी यह करें। लूप्रम्र चामर्गी से अपना हंदास्ता नेखा दिया। अब problem क्या है कि जब सबसभी खतम करने की बात आएगी तो अमिर्का एक डॉलर्ड भी सबसभी खतम करने को तयार नहीं है वो कहता है यह तो हमारा constitution कहता है हमारा कानूं है हम तो देगे सबसभी और भारत सरकार मजबूर है अगले साल से किसानों की सबसभी खतम करने की अब भारत के प्रतिनिदी अम्रिका के साथ कुछ बातचीत करने में लगे हुए है पिछले एक साल से प्रतिनिदी मने भारत के commerce minister कही है यह हमारे देश के commerce secretary करने में लगे है कि आप भी कुछ कम करो अम्रिका कहता है जी सोचेंगे नहीं खेंगे और अभी थोड़े दिन पहले बातचीत करने के लिए हमारे प्रतिनी कमलनाथ गये थे तो अम्रिकी ह mortal की एक सबसे भी कम न करने की इस है अब सबसे भी कम करता है। करनी है तो क्या होने वाला है जो किसानों को सस्ते बीच में पराएं वो बीच कीLi मैंने कुछ बीजों का हिसाब जो रहा, कि अगर एक x सबसुवी कांस कर दी बीजों परा, तो बीजों के मिल दी dal के लेत जाखिया को सक्तर हजार में ने ले लिए टमेटा का वीज खिसानों को 48,000 रुपय चिले मिलेगा एरेटी का वीज खिसानों को 32,000 रुपय चिलो मिलेगा अगर सबसे भी खतना है UDI, UAB एक कुंदल मिलेगा 900 रुपय के आसपास UAB 212.3,000 रुपय का मिलेगा Super Fosfit और महिदा मिलेगा Wikli and trendy हो जाएगी और डीजल के भी पेट्रोल के भाव तो वैसे ही भारत में बहुत बढ़ा है परिनाम क्या होगा खेती का कॉस्ट और प्रड़क्शन बढ़ेगा लागत कीमत बढ़े जाए और खेती की लागत कीमत बढ़े भी तो किसानों के लिए तप्लिफ हो जाएगी एक दूसरा क्या होथा कि सरकार कि डाइरेक्ट करें प्लीफ और डायरेक्ट भी प्लीफ Wenे करें क्योंकि गेट ओंगे होगी सब्सपोर्स होंगी तो मिनिमंगम सपोर्स प्राइस देर hair जाएब किसानों को तो नियूनतम समर्थनमूल नहीं मिलने का परियाम क्या होगा किसानों को कहा जाएगा जो गीमत पर दिखता है पेज़ो हमारे देश्टों गयर्ट करा तो अगले साल से आएगा एग जन्वरी 25 से लेकिन भारत के कुछ राज्य सरकारों ने इसी साल नियूनतम समर्थन बूल देना बन करते हैं उन्हें से ले राज्य सरकार है उडिशा की उडिशा राज्य सरकार ने किसानों को इस साल कोई मिनिमम सपोर्ट प्राइस नहीं दिया एक उल्टन चावल पैदा करने की लावत उनियसा में साड़े तीन सो रुपई आती है और एक साथी उडिशा परिगाम क्या हुआ इस साल उनियसा में सबसे ज्यादा किसानों ने आत्मतिया है सबसे यहीं करना टको हूँ मैंने उनियसा के कई मंतुरियों को और कई बड़े सब्रेट्रीज को जब यह प्रश्ट किया कि भाई आपने इस मिनिमम सपोर्ट प्राइस क्यों नहीं दिया तो अगले साल से खतम होना है हमने इसी साल से खतम कर दिया मानी मुद्धई सुस्ट रवाहच्छुस्ट गेट कहता है अगले साल से खतम होई यह अगले साल सब जगे होगा आंद्रा में होगा करनाटर में तमिल नाडू में यूपी में पंजाब में हरियाना में आप कर्पना कर सकते किसानों का क्या होने वाला भारत की सबसे अफोटी जो किसान है उनने से लगवंच 80 का खिसान बहुत छोटे किसान अम नियुका में तो कैसे किसान एक लाथ गड़ किसान हैं अनको चुडा बтовत सबसेक्डी जो एक नहीं पड़ता है। सबसे जोटी किसान बंगाल में हैं बोडी सा में हैं, प्रफीजगड में हैं, विहार में हैं, सबसे बुरा सर्मणी आने वाता है किसाम को एक तो तक्लिफ ये, दूसरी तक्लिफ क्या है, इसी गेट करार में एक चेप्टर है, मार्केट एकसिस है और उसका first provision क्या कहता है, कि get agreements signed होने के बाद और लागू होने के दिन से, सारे दर्बादिया खोई लेपड़ेगे, हर विदेशी वस्तु के अभी तक भारत में क्या होता है, जो agree products हैं, वो बाहर से नहीं आ सकते आएंगे तो उसको restriction होता है, एक तो print barrier होता है हम क्या बनाते हैं, कि ज़्यादा स्यादा tax लगा के उसको रोग सकते हैं, नहीं तो quantitative restrictions लगा देते हैं, कि इस से ज़्यादा ये वस्तु नहीं आ लिगी लेकिन अगले साल से ये दोजो barrier खतम करने पड़े हैं, ना तो आप quantitative restrictions लगा सकते हैं, ना आप ज़्यादा उसके tax बढ़ा सकते हैं, ज़्यादा टेक्स बढ़ाएंगें तो आपके खिलाफ शिकायत हो कि WTO, Discute, Settlement, Council में मुकत्मा चलेगा और आप हार गए, तो बहुत कुछ जर्माना बरना पड़ेगा उसमें तो अग्ले साथ से क्या होगा, भारत में angry products आएंगे बड़े पैमाने के, और ये सारे products जो है na highly subsidizing, जैसे बेन मार्क तदूद आएगा ना भारत में बिखने के लिए, ऑस्ट्रिया से गिरूमुजाएगा बिखने के लिए, कनारा का देमुजाएगा बिखने के लिए, ठा जिनके लिए सारा barrier हटानों का है, आप ज़्यादा टैक्स भी होगा सकते, उस पे ज़्यादा quantitative restrictions के लिए, तो मुझे सबसे आदा तक्रीम की हो रही है, कि अभी भारत में थोड़ा सा बिखने के लिएशों से आलो का चिपसा जाता है, टमाटर की चट्नी आ जाती है, आम का जाता है, उस पे तो माय मरी हो जाती है भांटी, फिर दूद भी आने लगेगा, यहू भी आने लगेगा, चावल भी आने लगेगा, चना भी आने लगेगा, तो बारत में तो एक वर्ग ऐसा है, जिसको हर चीज imported चाहिए, और उसको गर्म होता है, मिरे पास imported पैन है, मि में पास 50 शर्ट कार्थ में 7212 पासिंपोर्टे जबी जेगा जोडिए पंसरी कि यह प्यों पूर्ट ने कhu बिल्डेग इप्र यहांसी प्लरुजिष पुर्टेट काया इंटिख कर ते काइज कर दो तो प्लास जो है ना वोकल है पॉलिसी में वो बैठा हुआ है देश को गवर्न में ही क्लास करता है तो इनको जब सिए सब खुल जाएगा तो उनका लॉचिक क्या उनका लॉचिक क्या वहीं विजशी दूद आता तुमको क्या वादा चार रूपर लिटर में आता मुझको व क्या है वो तो खड़ा नहीं रसे है फिर हमारे ही भारत देश में एक बड़ा किसांद वर्ग है जो सबजियां मेच कर भाजी मेच कर अपनी जिन्दगी चलाता है फिर अमेरिका से टमाटर आएगा आएगा इंदान से और वहां से सब कुछ आएगा मुली आएगी गाजर तो यह सम आएगा उसस्ती कीमण पर आएगा क्योंकि सबसे भी बहुत देश है तो सस्ता आएगा और डंप होने लगेगा तो भारत पे किसांद का पार्केट विखने के ततियां पाएगी और भारत की किसांद की सबसे बड़ी दुभागी इस्तिटी क्या है कि वो और और हिंदुस्तान की राज़ने तो पार्टी उन्हें बाट हटखा है किसांद को और हर पार्टी अपने स्वांख के हिसाब से उनका इस्तेमाल करती रहे तो इस तो घटा हुआ है और उटन से ये विजेशी चीजे सस्ती आने लगे तो अभी से तकलीफ हो रही है अगले साल से कोटन आ रहा है भारत में 1200 रुपर को नहीं है मुझे चिंदा अभी से हैं रहा में मार्केट में घूमने के लिए निकला था तो चाइना से कपड़ा गया है इस साल भारत में बेखने के लिए 8 रुपर मीटर के हिसाब से मने शरट बनानी है तो 16 रुपर में शरट का कपड प्रेंट का कपड़ा पच्छी सोपर अप्रियों के हिसाब से बेखने के लिए और यह कपड़ा भीटना शुरू होता है अगले साल डगनूटियों के आने के बारत तो क्या होने वादा है वारत की कॉटन में तो सब खतम हो जोगा क्योंकि कॉटन में का कपड़ा तब 40-45 और यह कॉटन में खतम होएं तो कॉटन का कंजोंक्शन कम होगा तो यह फिर अपना कॉटन का फिक्शन है अंतराश्की मजार में जाने कि उनकी हैसे इतना ही आवकात थे हैं क्योंकि उसमें इतने जेड़े रास्ते हैं एक्सपोर्ट करना भारत से सबसे मुश्किल काम है भारत में सारे काम आप आसानी से कर सकते हैं लेकिन एक्सपोर्ट करना भारत में सबसे मुश्किल काम है और बिना पढ़ने के ख्योट के लिए तो और भी मुश्किल काम है और क्योंकि ख्योटों के कोई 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 तो सबसे बुरा असर गेट अग्रिमेंट का मने वाल समझी बता सकता है काहीं कि कर दूसरा बहुत इंपोर्टेंट चैप्टर है इस गैट इंडिमेंट में इस ट्रें इंडिलेक्षिल प्रॉपर्टी राइट्स इसमें आर्टिकल नमबर 27 सबसे खतर है वो आर्टिकल यह कहता है कि एक जन्वरी 2005 के बार जो सिगनेटरी कंट्री अबीट तर्फ भारत भॉषा इस और यह को पुक्तौ पुस्टौ को यह जा करेंघ्व cotton उसका प्रौसेसर ब्रह्石 नेन्य दोटा जनी बनाने का कोई process है, वो can dowent होता, जिसे कोई mission है, उधारण के लिए सैफ़ट्रक्शिल है, या परसितामॉल है या है या कोई support这 То The Country है, वस्तों patent नहीं होती Medicine patent नहीं होती Medicine नहीं होती Medicine बनाने थी précisने का process of patent होता है तो ही भारत में कभी भी a patent क्यों की कानुन हमने बनायाः वंदी सो स़तर फे इसकूंस थे रदऑं निक है تषी क्यों ने भारत पी जब हुए क्यों प्यास खुचना एक है अज भीुडियों के बनाया था निच्यों कानून हैं जो आज मी चलते हैं। उनियुमें से कानून था उन्हीं सो ग्यारेका, वोग चलता रहा 1970 तक. 1970 में पहली बार उस कानून को बदर किया शरीमती गांदे, इंडरा गांदे के। श्रीमदी इन्धियद गंडी में कमिशन को जिम्मटार इदा विज्क कानूंझ भी वस्तु पेत्ट होती थी और पैतेंट जो होता था था भारत में कंसे कम 20 साल के लिए होता है तो 20 थी साल तक एक भी मस्तु को बनाने का काम लेकी कंपमपणी कर दी तो उसकी 20 साल थे नहीं दी Maani Organic 00-ills भारत में 一 ق toutes बहुत मह Cause तो भी कोई दूसरा आत्मी उस वस्तू को नहीं बना सकेगा मैंने कोई वस्तू को नहीं बना सकेगा अगर बनाएगा तो कानून उलंदन करने का भागी बने का उसके किलाव केश चलिए तो होता क्या था भारत में तो 1970 के पहले तर विदेशन कंपवनी पर टेंट ले ले थी पर टेंट लेके बनाती नहीं थी उसको से पर लेके छोड़ तो फिर वो कतशी आते चाला कि जो वस्तू का भारत में मिलता था वहीं वस्तू सब इंपोर्ट करके लाते हैं क्योंकि इंपोर्ट करने में उंको ध्यादा उता था ट्रांशुर्ट्फपाइसिंग का बहुत पहुत हुद नाथी तो हुद्फटूर्ब भारत में 1970 रूत थी और सब दवाओं के लिए हम बाहर के मिल बड़े कुछ भी थोड़ी महामारी फेरजा भारत में तो सिर्फ मरना ही मरना होता था दवा उत्रब्द नहीं मुद्धी ऐसा बहुत बाहर होता है तब ये कमिशन बना मिसिस गार्दी ने बनाया एक टेशन बक्षी नाम के जस्टिस हुआ करते थे उनकी अध्यक्षता में और एक बर पंडित नहरों ने इसके लिए कोशिश किया था जस्टिस आइंगर ये बहुत विद्वान जज़ हुआ करते थे केरल लाई कोट के थे ब शक्राद उस कानल में दो बड़े ब्रतन होए एक तो क्या किया लिए कि वस्तुओं को पेटेंट में होगा दूसरा पेटेंट होगा तूसेर प्रोसेस में प्रोसेस पे लिए मैक्सिमम पेटेंट जो है साथ साल के लिए होगा इससे जाधा कि and जो बस्तुओं को essential माना जा डाल दिया कि पेटेंट जिसको मिलेगा उसको तीन मेंदे के अंदर production स्टार्ट करना कोड़ेगा अगर वो नहीं करेगा तो automatic license उसका cancel हो जागा किसी दूसरे को दे दिया अग ये दो परिवलतन होने से क्या आया भारत में मेरेट ही हो गया, मैंने चमत कार वागें इतना बड़ा चमत रहु backing हलए हो चोटे चोटे उन्दियों, हजारों की संख्या में खड़ए होगे हजारों की संख्या में हजारों दवाय मने वकंपनियां इस कि आज हिंदुस्तान में दबाव का उत्पादन 14,000 करोड रुपाइब आज से मात्र पेटी साल पहले भारत में 70 करोड की दबाई बनती थी आज भारत में 14,000 कोटी रुपई की दबाई बनती हैं और उसमें से 50% एक्सपोर्ट हो जाती है साथ साथ हजार करोड का हमरे एक्सपोर्ट है ड्रक्सन पार्मसुटिपल सेक्टर का और हम जो दबाणे एक्सपोर्ट करते हैं वो वर्ल प्लास दबाई दुनिया में अमेरिका, जर्मनी, फ्रांस, कनाडा, ब्रिटेरी के देशों में जिस क्वालिटी की दबाई बनती हैं भारत में वही प्लाइट की दबाईं बनती हैं। कई वह देशों की सरकारों का मानना हैं जि भारत देशों की दिखलिस हैं और कीमत में बहुत सस्ती है ही आम भारत में आपको बही आराम से दो रुपर दाई उपर में दस टैबलेट में जाएगी रैंटेडी और यही रैंटेडिक्स में तो इससे भी जाजा सकती है इससे भी सस्थी है जो फिनिश प्रॉड़क्ट के रूप में आप खरिए है तो यह हमारे देश में इतना बड़ा परिवर दनाया कैसे ऐसे आया कि पहले क्या होता था कि दवाओं प्रेटेंट हो गया तो बहुत सारी कंपोनियों के रास्ते पूलिए एक प्रॉसेस से बनाय एक ही मैडिसम को 10 कमपणी बना लेह बीज2 बना लेह त्यक्ति बना लेह तो कॉंपोटीशन आई अमरीका में एक बार भारत की इतनी सस्ती और अच्छी दवाओं के बारे में अभ्यास करने के लिए पार्रेमंट में कमेटी बनाई थी एक अमिरिकल सेनेटर था उसका नाव था कैफूवर केपोवर के अर्देश्तामिक कमिटी बनी टेई से एंपी जा आए भारत में अध्यान करने के लिए कि कैसे करते हैं भारत में तो उन्होंने लॉटने के बाद रिपोर्ट दिया अमेरिकन पार्रेमेंट ना उस रिपोर्ट में का दिको 1970 में इंडियन गवर्मेंट ने पेटे करना है और उन सभी देशों में दवाएं भारत की ही क्वालिटी की अच्छी बन रही है कीमत में बहुत सस्ती है अभी गेट अग्रीमेंट का इस दुर्लीजन है जो आर्टिकल 27 है वो यह कहता है कि 1 जन्वरी 2005 के बाद आपको अपना पेटेंट एक चेंज करना है और क्या करना है उसमें प्रोवीजन यह है कि पहले देशे हमारे प्रॉड़क्त को पेटेंट होता था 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 वैसा ही प्रॉड़क्त पेटेंट अफिर देना है भारत जो बिफोर 1970 था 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 ब्रेटिश पीरिएड में जो एक्ट बना था वो अकले साथ से फिर शुरू करता है औ प्रॉड़क्त को भी पेटेंट देना है प्रॉड़क्त को भी पेटेंट देना है प्रॉड़क्त को भी पेटेंट देना है और प्रॉड़क्त को भी प्रॉड़क्त को भी पेटेंट दो 20 साल रखो उसकी अबदी तो इसका माली क्या है फिर मोनोपोली होगी फिर कि दवाएं महनी होने वाली है और इसनी महनी होने वाली है कि आप कंपना नहीं कर सकते। मैंने मार्केट का अभी एक स्टडी किया कि दुनिया के कौन-कौन से देशन जिनोंने गैट करार को साइन करने के बाद अपने देश का पेटेंट एक्ट बदल किया है। तो जिन देशों ने गैट करार को साइन करने की बाद पेटेंट एक बदल किया, प्रॉड़क पेटेंट लाया और प्रॉड़क पेटेंट यूड बीस साल के लिए पेटेंट पीरियेट लाया। वो सभी देशों में दबाएं मातर तीन साल में सौग होने से ज़्यादा पहनी होगी है हंटर्ड टाइम से ड़्याद होगी है कॉस्ट है फ्रीटमेंट का वो इतना महवा हुआ है कि लोग कलपना नहीं कर सकते इलाज कराना उनके लिए मुश्किल होगी है जिन देशों में आल्रेडी बहुत पहले से प्रोड़क पेटेंट चल रहा है उन देशों की क्या हालत है उन में हमारे पड़ोसी देश है पाकिस्तान पाकिस्तान में बहुत साल से प्रोड़क पेटेंट का कानून है चौनकि अंग्रेजों के बनाएबूर कानूप पाकिस्तान में भी वही है जो भारत में है और पाकिस्तान ने अभी तक वह भी नहीं बदल कि हैं उनकि यहां तो भी बदल नहीं हो तो पाकिस्तान में भी प्रोडिक्ट पेटेंड का कानूप में तो भारत में आप कल्पना कर है न्जूँ आप पाफिस न को आश्र मारे शेरों को आपकुस्तान में आज किसी चीज पैसे की वर या उन दिया तो इतनी सस्ती तनी अच्छी द्वारिया हम को ना पा रहे हैं कि अगले साल से वहमें चेंज करना है तो प्रोडट्ट प्रिटेट देना है 20 साल के लिए देना है, प्रोसेस पे भी पेटेंट देना है, वो भी 20 साल के लिए देना है अब तक भारत में क्या होता था, दुनिया के कहीं देशों में यह होता था अमेरिका और कहीं देशों में चोड़कर वो यह होता था कि पेटेंट जो बिलता है कि आपको discoveries भी patent करने है inventions भी patent करने है अब भी discoveries और inventions का परकाप साथ समझते है हमारे भारत में रसोई घर में जो कुछ भी होता है वो some medicine है हमारे रसोई घर में कुछ भी masala नहीं है वो some medicine है फिर तो गलत शब्द हम इस्तेमाल करते हैं मसाले डालना है हल्दी मसाला नहीं है हल्दी medicine धनिया मसाला नहीं है धनिया medicine है मैथी मसाला नहीं है मैथी medicine है और इनके medicinal use है ये अलग बात है कि आपने पढ़े नहीं मैंने पढ़े दी क्योंकि आपको किसी ने पढ़ाय नहीं मुझे कुझे ने पढ़ाया नहीं आयरुवेत में हल्वी के 35 से ज़्यादा medicinal यूज़स है मैंधी के 108 108 medicinal यूज़स है 108 disease में मैंधी को आप medicine के रूप में इस्केमाल कर सकते अधुत परिणाम है मैंधी के ये सबी medicines हमारे घर में हैं और ये medicines इस पास्तम में भारत में डिसकमरीज मानी जाती है लेकिन अगले साल से ये सब आजाएंगे पेटेंट के ताहिए तो अब तक आप अकबारों को पढ़ते थे थे ना अमरिका ने हल्दी पेटेंट ले लिया तो तुलसी में पेटेंट ले लिया ये सब अकले साल से भारत में चालओ जाएंगे अमरिकारी कोल कमपनिया के भारत में हल्दी पेटेंट लेगी तुलसी पेटेंट लेगी मिर्ची पेटेंट लेगी दोसा बनाने के प्रोसेस पेटेंट लेगी उपकम बनाने के प्रोसेस पेटेंट लेगी कढ़ी बनाने का प्रोसस है जपान ने गेट करा तो आएगा अभी है साल से अमेरिका की कमपणियों ने अभी से भारत में एप्लिकेशन देना चालू करते हैं First come first get मैं कोई पेटेंट एप्लिकेशन देते गया और मुझसे पांच मिनट पहले किसी अमेरिकन कमपणी ने एप्लिकेशन पाई गया तो पेटेंट पहले उसको मिलेगा मुझसे ने लिए चाहे मेरा गेट कितना भी जैनुएंट क्यों नहों First come first get इन्हों में क्या किया है फीज बना दिया पेटेंट का मैंने अभी पता लगाया है भारत के रिजिस्टार ऑफ पेटेंट आफिस में 86,000 अप्लिकेशन आ चुके हैं अमेरिकन कमपणीज के अमेरिकन और जर्मन कमपणीज के इंगिन जर्मन कमपणीज ने गायतरी मंद्र को पेटेंट अप्लिकेशन दे दिया हाँ तो हिंदूस्तान में मायमालि शुरू हो गो हुए हम हर्दी का इस्तेमाल कर रहे हैं वो कहिए लगी आप पेटेंट वायलेशन कर लिए मानीज़ मैंने हर्दी से कोई दवा बना के गावं में किसी को दे दिया तो कहीं आपने पेटेंट वायलेशन कर लिया करीब आएक इस्तेमाल करना तो patent violation इसी इसमें हम जिवरीवर लड़ते रहेंगे अब इसमें एक और सबसे खराब बात क्या है यह जो patent के कानून है इसमें अगर उनलंगन होता है तो उसके प्रोसीजर क्या है यह रिवर्सल अब बर्ड़न अफ प्रूफ क्या है मैंने आपसे घरी चुराईए कर्मना करें आपने मेरे उपर आरोप लगा है कि राजीम दिक्षित ने हमारी घरी चुराईए तो बस आप आरोप लगा के छूट जाएए बागी सब मुझे सिद्ध करना है चुराईए यह नहीं चुराईए यह है निवर्सल अफ बर्ड़न अफ प्रूफ अभी क्या होता है भारत में कि आप अगर आरोप लगाते हैं तो आपको सिद्ध करना होगा है आपको प्रूफ करना पड़ता है सामने वाला चुर है या नहीं लेकिन अब एक सारी के बार होने रहा है एक सारी अब तो दो तीन महिने रहा है अब यह होने जा रहा है कि जो चुरी करेगा उसको सिद्ध करना है कि मैं चुर हूँ या नहीं आरोप लगाने वाले को कुछ सिद्ध नहीं करना, बस आरोप लगा के चुट्टे होता है इसे आप जिरा कल्मना करिए यही एक छोटा सा प्रोविजन भारत के कितने हजार इंडस्ट्रीज की दव दिखान साकता है मालें जिए अमेरिका की किसी कंपणी का भारत की कंपणी के साथ कॉम्पोटिशन है और अमेरिकल लोग कभी कॉम्पोटिशन पसंद नहीं करते हैं वो हमेशा मोनोपोली में काम करते हैं येरोपेन भी पसंद नहीं करते हैं unfair trade practices जो वो करते हैं उससे गरते हैं वो कैसे करते हैं मैं आपको बता है आप गुजरात में आईए हम लोग तो थोड़े संदर से अभियान चलाते हैं अमेरिका की दो कंपनियों के खिलाफ एक का नाम है PepsiCo लग दूश्रे का को का इस अभियान का थोड़ा परिणाम निकला है परिणाम ये निकला है कि 70-80 तका PepsiCo की विक्री कम भी है और ये परिणाम निकाले के पीछे दो बड़े कारण रहे एक तो हमने PepsiCo पे बहुत सारे चैमिकल एंडेसिस करवाई थे अलब लग लबरेटरीस में उसकी ये सब होने से उनका सेव डाउन हुआ तो लोकल जो सॉफड्रिंग्स हैं उनका सेव अप हुआ अब जानते हिनोंने क्या किया गुजरार के जो लोकल सॉफड्रिंग्स बनाने वाले हैं उनको मार्केट में बॉटल नहीं में ली चाहिए इस तरी लिए पेपसी को कमयान चला है अब उनको बॉटल नहीं में ली जो सॉफड्रिंग की बेश सकते तो जो बॉटल बनाने वाले हैं उनको सीधे धंकी देंके सारी बॉटल खरीद के मार्केट से उटकर और इससे भी नीचे जाते हैं राज़कूर्ट के पास आप आईए राज़कूर्ट धुनागर के बीच में दस से जादा बॉटल के कांट है लो करें जो दो रुपए में, देड़ रुपए में, पौने दो रुपए में तीन सो मिली लिटर सॉफड्रिंग देते हैं इनके लिए उन्होंने क्या कर दिया है कि इनकी बॉटल किसी भी दुकान पे देखनी नहीं चाहिए खाली बॉटल उठा लेते हैं लाखों की संख्या में और उठागे फिट देते हैं तोड़वा देते हैं ताकि आगे उत्तु बॉटल नहीं तो कभी कोंपोटिशन नहीं करते हैं वो unfair trade practices हैं इस तिने नीचे उतरते हैं वो काम करते हैं इसके आप कल्पना नहीं कर सकते हैं अब ऐसी इस्तती में जब यह patent act आएगा American company का किसी भारत की company से जगला रहे तो वो क्या करेगा वो सिर्फ एक application file करेगा यह बेरे patent का violation कर रहा है अब आप सिंद्र करते रहिए क्या आप कर रहा है के लिए खतम कर देगा आपको इतना खतरना आपको और इस patent act के बाद और भी बहुत कुछ खतरना किसमें है get agreement में तो करीब 566 page हैं यह तो ऐसी services है जो शरम आधारे थे और या तो ऐसी services है जो पाइसा आधारे थे पूजय आधारे थे financial services है जैसे bank है बीमा कंपनीया hai यह सब financial services है और शरम आधारे थे यहाजद बगाना कपड़ा साफ करना कपड़ा दोना गब आप देशल गोटारी मार्क्राइक पूर्माना रएधा है दोनों तरी की services भारत में अब get agreement का यह है provision पश्क पूरवीजन है services agreement का कि आपको अपने सारे market खोल रहे है foreign services के लिए और बिना किसी buyacing के मानि あप किसी तरह का वो नहीं कर सकते हैं मारे धारत की services के लिए कुछ जादा देना और American services के लिए कम देना जाए नगी ने सब तो तो financial services के बढ़िए गवर्वन्मेंट आप इंडिया में फॉर्टि-नाइव परसंट इंशुरेंस में तो एक पिभी हो रहा है। दूसरा जो श्रमा अधारी सर्विसेज उनकों भी खुलने जा रहा है। अब इसमें होगा क्या, इसमें होने वाला यह है कि बारत की जो financial services हैं वो इतनी ताकतवर अभी नहीं है जितनी American और European financial services है, यह आएंगे, अनुकुल competition होगा, दुनिया में competition शब्द का जब अलब करें तो ध्यान रखना चाहिए, यह competition जो समान लोगों के बीच में होता है, अ समान लोगों के बीच में कभी competition नहीं हुआ करता है, एक कोई आपनी है, इसका पांट उटा होगा है, और दूसी तरफ एक बेन जोंसन है, दोनों को कहो कि 100 मीटर फरणा दौर में दौरो, 100 मीटर स्परेट में दौरो, फिर आपको कहो कि competition करो, एक लगणा लगणा है, और कैसे होने वाले competition, competition हमेशाँ दो equal लोगों के बीच में होता है, समान इस्तितियों, और समान लोगों के बीच कभी competition नहीं होता, तो भारत में ये competition के नाम पे सारा market जब खुलेगा, तो financial services आएंगे, आपको यार है, एक जमाने में बारत में 1970s के गएले financial services थी, 56-56 के आसपा की इस्तिती अगर आप देगें, मेरा में जनुम नहीं हुआता लेकिन आप में से कई लोग थे, उस समय भारत के लोगों को कितना चीट किया इन services में जो की देशों से अधी थी, पैजालियां भाग गए, पता भी नहीं है, कौन company थी, क्या थी, आप रोते रहें, चिलाते कुछ दुनिया वाला नहीं कोई बोल्य माल है, private bank थी, private insurance company थी, सब में लूपता भारत वासी हुआ, और उनकी इन परिस्तितियों को ध्यान में रखते रखते, संसर्म में बहुत बहस होई हंगामा हुआ, तब nationalization शुरू हो, तब थोड़ा लोगों को मदद में ले, लेकिन अब आपने डीशिंटी nationalize करी अपनी साइस, इसक्रियों, अचाँ अभी भारत में क्या होदा, यह जो financial services हैं, उसमें लोग जो पैसा दालते हैं या देते हैं, वो भारत के काम होता है, उदारं के लिए आप LIC की कोई पॉलिसी करिए हैं, तो वो पॉलिसी अडिमेटरी भा या तो पानी में की नवस्तान है, या तो भारत में कम टीमत के लोगों को घर बिलने चाहिए, उसमें खर्चोरा, 11 पैसा इधरी खर्चोरा है, ये जब ये विदेशी services आजाएगी, और उनकी policy हम भी करिकना शुरू करें, तो वो तो यह दिने वाले हैं, वो जो गरते हैं, तो प्रॉफिट करने आया है, कुई धर्मादा खाता तुर ने तो लिए आया है, और आग जानके लाकों करोज रूपाई का फंड है, जो LIC को दिया हुआ है, GIC को दिया हुआ हो, वो डाइवर्ट होगा, और ये लेकर जाने वाले है, ये तो प्रॉफिट के रूप में ल प्रॉफिट के लिए, पिर देखे क्या हुआ हुआ है, एक भी इंफर्मेशन आपकी ऐसी लिए है, जो सीप्रेट है, अभी तो कार्गिंग वाल रहा ना, तो रोज भारत में मारा माली होती थी, कि हमारा इंटलिजेंस फेलियर हो गया, अभी ये टार इंक्निमेंट आने क के बाद तो कोई इंटलिजेंस रहेगा नहीं पार, ये लिए होने का तो प्रष्ट में है, तो ये कोई भी इंफर्मेशन है, जो तुर्ट भी हो जाई है, सबोज करिए, हमने सारा खोल लिया, टरी कम्निकेशन का सेक्टर विदेशियों के लिए, और अमेरिकन कमपनी और ये उरोपन कमपनी लाई हो, उनोंने कोई कारटेल बना लिया, और उनों सारी सूचना जो मिल रही है, एक जूसरे शोटों से वो उनोंने पासओन करना शुरू किया, और आपके तुश्मन देशों तर यो सब पहुंचाना शुरू कर लिया, जो आपके लिए बहुती संव जो अब यह जब हो जाएगा तो इसमें नुकसान किसका होने वाला है, भारत में दो तरह के लोग है, एक तो पहुंचाना जो हैं और दूसरे हैं हैवनौंट्स, इनके जिनके पास कुछ नहीं है, या बहुत गरीवी में रहते हैं, बहुत तक्लीफ में रहते हैं, ऐसे उस पहिंतर असी कोटी लोग हैं जोनो इसमें ठीक सिखाने को हो जो पहने को ही में मिलता है, उनको सबसे ज़्यादा मार बढ़ने देजे हैं, अब पहुत लाब कर के लिए ल किसको बहुत लाब हुए, इसको बहुत लाब हो है कि काट आना चाहिए, आना चाहिए, तो Centeruding had i7aben ये जो क्लास है जिसको सेंसेक्स की चिमता है और जो सेंसेक्स भारत के डवलोप्मेंट कुछ हो तो ये क्लास के लिए क्know perception को मैज़िंब को तर्यार है फैसावीं देश के लिए फैसा अ कि दिशनको थैर वो सिर्फ कमाऊ कमाऊ बनो हालांकि वो जानता है कि मर जाएगा तो सभी ही छूँड़ जाएगा, हर्षर मेंता फिले साथ लेके कुछ नहीं गया, सभी ही चला गया, लिकिन उस हर्षर मेंता ने एक पैसा भी देश के लिए देना है, या समाज के लिए देना है या भारत के गरीबों के लिए देना है ये man man wrongiकों की सभेधन फ्रीनता करम हो के लिए ये class जो भारत के शुगर मारेकट में काम कर ला है ये तु संभेधन फ्रीनता में बिलकुल गया विता हो लिए इस से देश की कोई बात के आप चर्चा करो, जब भी देश ने कोई positive काम होता तो sensex गिरा देते हैं, जब भी कुछ positive होगा, कुछ देश का भदा होने वाला है, अच्छा होने वाला है, तो sensex गिराएंगे, और जब भी खराब से खराब होगा, तो sensex चाहब देते हैं, आपको ने दो घटना सु बनाएं और दुनिया के सामने बरावर के इस तर पर आएंगे, जिस दिन आप ध्यान देना, मैं आपको बता रहा हूं कुछ में सेटलाइट कम्लिकेशन पीड में काम करता है, जिस दिन भारत का सेटलाइट अंत्रिक्ष में जाता है, उसी दिन sensex गिर जाता है, और जो 100% ह और जिस दिन sensex चड़ेगा चड़ेगा और जिस दिन कुछ भी positive हो रहा है भारत के लिए, अच्छा हो रहा है, वही दिन sensex गेए, ऐसे लिए हम पिछले कई सादों से, दस बारे सादों से जो मैं देत रहा हूं, आप शाया आप से बहुत करें से लिए, और ये sensex का चलना क इतना कभी-कभी तो ऐसी बातों पे होता है, जो घटक भी नहीं होती है, और ऐसी अफ़वा में अफ़वा में चलता रहा है, कुछ लेना जाया नहीं, किसी घटका से किसी चीज़ का base भी नहीं है, बस sensation और उसी पैसारा खेलते रहते हैं, एक तरह की सक्ते बाजी हो गई ह इनको तो घट से बहुत फाइदा होना है, क्योंकि जादा जादा परदेशी कंपनी आएगी, जादा जादा परदेशी कंपनी आएगी, तो जादा जादा शेयर मार्केट में इंवस्ट करेंगी, क्योंकि परदेशी कंपनी आके भारत देश में जादा इंवस्ट करना है वो फिनेंशियल कैपिटल में जादा जाए है प्रॉड़क्टिल कैपिटल लेके नहीं आए है भारत में प्रॉड़क्टिविटी बढ़े इस तरह से कोई कंपनी नहीं आए उचादे शेयर मार्केट में तैसा लगा है और दुर्भाजे से ये क्लास इस सर्व पॉजिशन में है ताकत में तो वो तो कहता है आने दोगाने दोगा अच्छा है इसके रीचे एक और क्लास है जो पॉलिटीशियल्स और बीरो प्रेश्टा उनको भी मज़ा आने वाई है क्योंकि जितनी जाना पंदेशी कंपणी आज इस इस पॉलिटीशन करने दे रास्ते पुरी एक एक कंपणी से वो प्रोजेक्ट के रूप में क्या क्या ले लेते हैं और आप जानते हैं भारत ना आजकर वाइंड लिग अप चार्जेस चलते है एंड्रोन नापकी एक अवेड़कर कंपणी आई थी उसके खिलाब हम लोगों एक पॉब्लिक इंट्रस इंट्रिकेशन पाइल किया था महाराश ठाई कोट में जिसमें हम जीते सरकार आरी बाद में सुब्रिम कोट में गए तो भी कंपणी आरी सरकार आरी हम जीते उस केस में हमको पता चला कि एंड्रोन का एग्मिमेंट साइन करने में करोर हुपय का लें दे हुआ जो उसके वकीले अदालत के लिए दीश में पूछा कि आप उन्होंने कुछ पेपर्स लिए थे उस पेपर्स में उन्होंने कुछ खर्चे लिखे हो ले थे वो खर्चे में एक कॉलम था उसमें लिखा था expenditure for political education in India ऐसा करके कुछ करोड उपई की रखम दिखी हो तो बहुत इंट्रस्टिंग केस था ज्यारदीश ने कुछ अगिया है expenditure for political education in India कौन सा university आप में खुला है भारत के आपे कौन सी डिगरी आप दे रहे हैं भारत के political education के तो उस वकील में थोड़ा इशारे में कहा था कि देखिये हम भारत में जबाए तो कुछ रेताओं ने हमारा अगिवत किया बाद में उन्होंने हमको लाइसेंस दे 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 कैसे? उनका हमने political education तो ये political education क्या होता है? सीने सीने पाइसा दे दिया रिश्मार दे दिया तो वो ये कहते नहीं हमने धोस दिया वो कहते हैं हम political education करना है तो ये तक्रीम अभी कुछ लोगों को तो अच्छा होने वाला गैट करा से ये एक वर्ण है politicians का, bureaucrats का और शेयर बजार का और कुछ भारत में बड़े उद्योगपती हैं उनको भी थोड़ा बहुत फाइदा हो सकता है क्योंगे विदेशी कंपनियों के साथ joint venture में आ सकते हैं घाटा जो होने वाला है नुकसान चोटा व्यापाली, चोटा उद्योगपती, चोटा किसान, चोटा मज़्दूर, चोटा नाजरी 80 पहयंद कर नुकसान है अब यह तो इस्तिती है फिर आखरी प्रश्ण ये फिर क्या किया जाए अभी ये करार तो साइन हो गया है तो बहुत लोग कहते हैं ये करार साइन हो गया है तो अब तो ये वापस नहीं हो सकता मैंने इस एग्रीमेंट को जब पढ़ना शूरू किया तो इसी एग्रीमेंट में चेटर नंबर बन मैंने बहुत इस्पस्ट लिखा हुआ है एनी मेंबर कंट्री केन बिड्रो एट अनी टाइम फ्रूम इसी में हमारे देश में बहुत साथे मिलताओं ने भारत की टेलीविजन पे आखे ये बोला कि गेट करार जो है न इसा बहुत लोग है उनको सामने ले जा ले जाके मैंने ये पढ़वाया अन्टरलाइन करके देखो इसी में लिखा हुआ है एनी मेंबर कंट्री केन विड्रो एट अनी टाइम और विड्रोल का प्रोसीजन है प्रोसीजन क्या है आप डब्लू टियों के हैट अफिस में एक एप्लिकेशन दीजिए हम इसमें से वापस आना चाहते है इसमें राक्राइब हमते हैं दुनिया हमारा एक्सपोर्ट गॉर्ट का जाना है बाकी देशों के साथ कुछ खास नहीं और यह जो 24 देश हैं, इन देशों के साथ हम चाहें, तो बाइलेट को लेगनिमेंट करके एक्सपोर्ट कर सकते हैं, ऐसा कुछ है, क्योंकि चीन बहुत साल ही करता रहा है, आपको मालू है, गैट तो बना 1948 में, और चीन मेंपर बना 2000 में, तब तक चीन में क्या रहा है, जब प्रचाह के बढ़ाते बढ़ाते महां तक लाया जब जाएध क्रेट सर्पलस हो गया, एक दिन आप Perfect Device के तलिए में तरु हो गया जब तर को चीन ने देख लिया कि दुनिया के market अपने लिए और जाधा कुल सकते हैं, तो ओग सिक चाह में मैं, और रास्टाहिड कारेट कर ये जैसे हैं, जैसे नाइसिरिया है, इजिल्ट है, ब्राजीन है, मैक्सिको है, चेही है, कोस्टारिका, ओलंबिया, सुडान है, लीबिया है, जिनको दुर्भादी से थर्ड़र कंट्रीज कहते हैं, मैं फस्ट वर्ड भी मानता हूं, इन सब दर्शों को हम एक साथ लें, य कि यूएई को भी बहुत प्रॉब्लम आने वाली है इसमें जो है ना थोड़ी दिन के बाद सर्विसस सेक्टर में इंटरनेशनल स्टेंडर्ड बैंटेंग करने के लिए प्रेशर आने वाला है अमेरिका यह कह रहा है कि लेवर लॉज सभी देश इन जैसे करें तो यह देश पगार UAE में होनी चाहिए वोई भारत में होनी चाहिए अगर यह आ गया तो UAE क्या पूरा-पूरा कपर बहुत जाए क्योंकि 800 द्रहन पर आप किसी से काम नहीं करा सकते हैं अगर कराया तो आपके क्लाव के सिस्टेंगे अब यहां कंस्ट्रॉक्शन लेवर तो 800-900-1000 द् इसलिए इसकी कंस्ट्रॉक्शन इंडस्ट्री बूम कर रहे हैं जिस दिन इनको अमेरिकन स्टेंडर्ड लागू करने पड़ गए तो तो गड़ टान मान है इसलिए आप उपने को बहुत सुरक्षित मत समझे इस गड़ एगरिमेंट के बाद UAE भी सुरक्षित नहीं रहन तो फिर WTO में प्रोसेसर आपके लिए ट्रांस्परेंट करने पड़े तो अभी गुप्चुप हो जाता है ना अंदर ये अंदर मैं तीन दिन से पूछ रहा हूं यहां का बजट किसी को मालन नहीं है लेकिन गट एगरिमेंट के बाद यह नहीं चलेगा अगरिमेंट के अ आपका बजट कितना बताना पर जा और वो सब के सामने शेयर करना होगा तो जब आपकी इंफॉर्मेशन शेयर होने लगेंगी तो बहुत सारी सीक्रेस ही आपकी तूट जाएगी तो अंदर का जो चल रहा है वो भी नीची आने वाला है जो इसी में मैंटें किया हूँ है गल्फ के लिए कोई बहुत अच्छा नहीं होने वाला है ये दुबई के लिए या अभूदभी के लिए या साउडी अरब के लिए या कोगाइट के लिए इनके लिए कोई बहुत अच्छा नहीं होने वाला है क्योंकि अमेरिका धीरे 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 इसमें और बहुत सारे issues को ला रहा है, environmental issues इसमें आ रहे हैं, company labor का issue इसमें आ रहा है, तिरे दिरे इसमें आने आने, तो अमेरिकल यूरोप को छोड़कर, जापान थोड़ाइ भूख धोड़कर, दुन्या में कोई देश इस WTO के लिए सुरक्षित नहीं है, और बागे से इन देशों ने WTO साइंग करने से पहले आपने constitution चेंज किये हुआ है तो उनके ऊपर कोई side effect होने वाला नहीं जाए वो अपनी subsidy एक डॉलर भी कमना करें तो दुनिया के सब देशों की subsidy कम करा सकते है और उसके लिए ताकत भी है उनके पास ताकत का production को कर चुके हैं कि अगर तुम नहीं मानोंगे तो तुम्हारी इससे पी अफगानिस्तान जैसी हो सकते ही इराग जैसे हो सकते है जूप बोलके तुम्हारे उपर हमला किया जा सकता है अधmoser के सब्सरान के पास निकुलियर वौम अनिकुलियर वौम है और बं गिरादो और मारदालों कर नहीं कुछ नहीं और इतने ज्यादा हराम खो रहे हैं कि माज़ी भी पनानते के हैं हैं उन्मोंश्ने अभी तक माफी भी में इसे आदत है हाँ विजाला सब खतम होगा वहाँ कुछ भी नहीं है फिर भी जो है तो उन्होंने दिखा लिया है कि अगर आप नहीं माने देशों का होने वाला है जिनक्या इस तो डेमोक्रेसी नहीं है स्रिक्रेसी के नाप फर ये सब चलता है और स्टेंडर्ड जब आपको बहां के मेंटें करते हैं पर एंवर्मेट के लेवल पर भी खतम होगा, तो भारत ही नहीं, आगर भी बहुत सारे देशों में डूपने वाले हैं, तो इसका ये दूसरा ओर्टर्णेट है, दूसरा ओर्टर्णेट है कि जो जो देशों को इससे नुक्सान हो रहा हुँचे उनाइट करना यह उनाइट वो जाना और यह कोशिश अभी शुरू हो गए एक राजी बिशित नी दुनिया के बहुत सारे देशों में अभी एक कोशिश शुरू हो गई है मैकसिको में बहुत बड़ा कैंस्पेंट स्टाट हो गया अगेंस नीज देशी सटाट हो गया खिलिगा और व्यविश कीनाइट की sparट करकेज दे़ने के वहां जाते ही बहुत प्रदरशन करन यकिन की सब्सक्राद बने पर वर कि विरोज करने वालों की ताकर ग्रीन रूम में भी बढ़ गई है ग्रीन डिसकुशन जब होते हैं तो बहां भी ताकर इतनी हो गई है कि वो बाहर भी मिलाते हैं इस बार अफ्रीकी देशों ने करमियन देशों ने गेट के कॉंफ्रेंस का टूटल बॉयकॉट कर दिया और बॉयकॉट करने का ये परिणाम हुआ कि वो एग्रीमेंट आगे नहीं बढ़ा सके ये भारत की बात करता जी अर्टियर की बात करता तो भारत के जैसे ऐसे दुनिया के कई देश अगर हम कोशिश करें इनकों साथ लेकर एक अंतराश्टी इसकर पर थोड़े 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 जितने भी संबब है कदम बढ़ाते हुए एक नया एग्रीमेंट साइट करने की कोशिश करें बने वो रीजिनल लेग्रीमेंट अब ये नौर्थ ये जो लेटेन अवेरिकन देशन है इनोंने एक रीजिनल एग्रीमेंट कर लिया नाफ्टा कर लिया थोड़े दिन में यहां भी साइट की बात चल रही है तो ये एक रीजिनल एग्रीमेंट हो ऐसे अपनी की देश आपस में लेते है तो रीजिनल एग्रीमेंट करके फिर वो रीजिनल एग्रीमेंट करके फिर वो रीजिनल एग्रीमेंट करने के लिए पाई जैटोल एग्रीमेंट कर सकते है वो एक रास्ता है और एक तीसरा रास्ता क्या है वो सबसे सरल और सबसे आसान है कि भारत जैसे देश में, मेरे जैसे रोग, आपके जैसे रोग, सब मिलकर एक संकर्व लेन है, और वो संकर्व धिये धिये बढ़ता चला जाए, वो संकर्व देखो डबरूटियों आएगा, ये होगा, विदेशी कंपणी आएगी, विदेशी माल जादा आएगा, खरिम ना आपना माइट है, जो हर गुडामी के पहाड को तोस है, और उस जमाने में गांदी जी नहीं करके दिखाया, सिर्फ बोला ही में करके दिखाया, उन्होंने अगरी जी कापड का जब वहिश्कार कराया, तो लंका शायर और मांचेस्टर की मिले बंद होने, आप जाने के, औ जब भारत के जेस्टर के बुद्गर और जुलाहें मर जाएं और लंका-शायर मांचेस्टर क कपडा भारत हैं तो बारत का धन्ध यह चलग यह घाता है, जरूरत अब Rolling보를 का पढसी कापड का पढ़िश्कार करें, तो वैसे ही हम अन्होगा भारत के लोगोंको इस बात के कि यह हम तरियार करें कि बाई जो बात 1930 में गांटी जी ने कही थी, 1905 में लोकमा दिलत में कही थी, उसको भी चलिदा करने की ज़रूरत अब 2005 में आ गई है, तो भारत में एक नारा दिया जाए, एक केम्पेंड चलाया जाए, अभ्यान चलाया जाए, भी इंडियान भाई उ आपको बीच भी हो, मजदूरों के बीच, विद्यायतियों के बीच अध्यापकों के विच, वो कोशिश हम ने अपने इस सर्फ शूरूर की है, और एक आखिर कोशिश जो हम कर सकते हैं इसके जिए, यह कि इसका जो सबसे जादा गेट का जो मार पढ़ने वाली वाई है, बनाता है, यही तुम वाफो है। हमने शुनु किया है कुछ गाओं में, हम खादी बनवाते हैं, और गाओं में लोगों को हमने कर्वेंस किया, तुम जो कापड खरी तो वो तुमारे गाओं के खादी का खरी दो, बचे तो परोस के गाओं में बेचो, और बचे तो फिर शहर में जाके बेचो, और बचे तो जिला इस तरह के शहर में बेचो, बचे तो पिर राज्य में कहीं बेचो, और बचे तो फिर कहीं और बेचो, यदि शुरू महां से हो, कफड़ के इस तरह पे, साबुन के इस तरह पे, दंतमंजन के इस तरह पे, हमने एक लिस्ट बनाया, 100 प्रोड़क्ट ऐसे हैं, जो जीरो टेक्नोलोजी के हैं, जो रोज हमारे काम आते हैं जीवन में, जिन वो बनने के लिए कोई मशीन की ज़रूरत नहीं है, और कोई हैवी इंवेस्टमेंट में चाहिए, दो-पाच हजार रूबर के इंवेस्टमेंट से वो सारे प्रोड़क्स बनाया जाते हैं, और इस्तेमाल किये जा सकते हैं, क्वालिटी भी लाई जा सकते हैं, और लोगों को काम भी दिया जा सकता है, हमने तो छुट छुटे इतने एक्सपरिमेंट किये हैं इस छेत्र में, साथ हजार रूपई से एक चल्था डवलप किय 80-90 रूपई रूपई, 80-90 रूपई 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 का माने 24-25 रूपई महिने का, और एक साधरन परिवार के लिए भारत जैसे देश में उतना काफी है जीमन चलाने के, और उसके आगे हमें एक कदम आगे गए, कि अगर वही परिवार एक चर्खा चलाए और एक गा गाये से क्या हमिन दरी हो सकती है, गाये का जो मूत्र है, गाये का जो गोवर है उससे best quality medicines बनते हैं, गाये के मूत्र से 48 medicines हम बनाते हैं, और गाये के गोवर से कई तरह के products बनाते हैं, नाहने का सावुल बनाते हैं, दोग बत्ती बनाते हैं, अगर बत्ती बनाते हैं गाये क रहते हैं और आपको side effects भी नहीं होते हैं ऐसे छोटे-छोटे हर गाउं में गाय का गोवर है, गाय का मुत्र है, गाय भी है तो उनके products हम कुछ-कुछ बनाते जाएं और लों से कहते हैं यह करी लो, यह करी लो, अभी तुम विदेशी company का डब वापरते हो, तो उसको छोड़ इसको ही replace कर ले हमाने जीवन से, हम मांदे एक टका लोग कर लें, दो टका लोग कर लें, पांच टका लोग कर लें, धीरे धीरे जी बढ़ता चला जाए, तो एक दित इस पूरी की पूरी get agreement की विवस्ता को हम रोग पाएंगे, माने यह जो onslaught है, इसको रोग पाएंगे, डोकल लेवल में जादा से जादा product बने, consumption बने के हो, आर इंडी में जरूर हम उनकी मदद कर सकते हैं, वो करें क्योंकि थोड़ा हमारे पल्प्रेन है, थोड़ा पैसा भी है कर्च करने के लिए, तो आर इंडी हमारे जैसे लोग करें, और production का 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 मार्केटिंग का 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 सा यह संकल्ब मैं करूं, एक संकल्ब आप करें, एक संकल्ब भारत के लोग करें, तो यह सब हो सकता है, आप क्या संकल्ब कर सकते हैं, आप इतना ही संकल्ब करें, यह चोड़ चोड़े काओं में जो कुछ बनता है, वो आप भी खरीदी है, क्योंकि आपको तो साबन चाहिए आपको तो मंजन चाहिए, आपको तो शैंपू भी चाहिए, आपको तो सबी चीज़ चाहिए, और ये सब बंद रही हैं लाओ, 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 है। अब बस इतना ही मझ मेर्टभा रहे कर modified Rible अबी तक आप ब्रैंट निस्तेमार करते हैं product निस्तेमार नहीं करते हैं अब ब्रैंड छोड़ना है product पे आज़ाकिए याई पत्रत मेर्श क्वटफ दुनिया में कोई भी company आज की तारीख में चाहे वो अमेरिकन हो या ये उरोपेन हो, नारे ही कि दिन से साबुन नहीं बनाते हैं, ज्यादा तर कमपनी साबुन बनाते हैं वीफ टैलो और मटन टैलो से, और आप में से कोई चुस्त जैन हैं तो आप ध्यान रखिए इस बात का, कि हिंसा का प्रत्यक्ष पाप जितना है अब परोक्ष हिंसा का पाप भी उतना हैं, आप खुद हिंसा करते हैं आप आपके भाइदार बनते हैं और आपके लिए कोई प्रॉड़ट बन रहा है जिसमें हिंसा हो तो भी आपका पाप के भाइदार बनाते हैं, तो ये ब्रीफ टैलो और मटन टैलो के जो साबुन हमारा जो टी-फम ऑपनों 94 परसंट है दुनिया में अमेरीकन कंपुनी का जो लेटेस्ट और वेस्ट सावून है वो 84 परसंट हमारा 94 परसंट है अर अमेरीकन सावून भारत में 100 ग्राम 40 रुपर का है हमारा पंदर उपर का घ्र सोगा और अमेरिकन साबून जो चलता है वो 15-17 दोंपे घेज जाता है हमारा साबून एक से सबा महीं चलता है वहने घेजता भी कम है और सबसे महत्तुकी बात हमने जो साबून डबब किया है काउँ जाओ चोटे-चोटे में बन रहा है वो यह है कि उस स प्रटिलिटी चली जाती है सो विक्ता कर दो है हमने उस लेबल पे साबून ऐसे उतने वाशिंग पाउदर बना है वो वाशिंग पाउदर का पानी आप किसी भी केट तो देंगे जिए को कोई तट्विक नहीं आए जाली कम पानी में आप साबून से कपड़े दो सकते हैं साबून से कम पानी में नहा सकते हैं पानी कम खर्च होता है और पानी में जो माइक्रोम्स हैं उनको भी कोई नुकसान नहीं होता है इसलिए हम उसको अहिंसर साबून कहते हैं अहिंसर वाशन पाउदर कहते हैं हम भारतिय संस्कृती को ध्यान रखे यो प्रोड़क्त बना तो ऐसे खalgला इता हैं, जोंगे लिए बॉल भी में लेगा है. यह कोशिश करूंगा नानौ्स के अज़िता ही किया हुए मुटलब्द कर दे में आप चाहर है तो इसका एक परभानेक देपार्टमेटuger री on- Store भी खोल सकते हैं आप अगर इस पूरे अभ्यान में इतना भी छोटा सा सपोर्ट करेंगे तो ये भी गुवर बड़ा सपोर्ट हो सकता है। आप अगर कपड़े पहनते हैं, मान लाएं कि 10% कपड़े वो करेंगे जो गाउं से बंगे आते हैं खादी के। बाहर से नहीं गालते हैं, नेर्चुरल कलर का कॉटल ही दो कराते हैं। उस लेवल पर एक्सपरिमेंट करते करते हम यहां पर पहुंचे हैं। और यह करने के लिए बहुत सारा सपोर्ट हमने जो लिया, वो गाउं से लिया है, सरकार से लिया, आगे भी अमान के हैं कि उन्हीं के सपोर्ट से लिए सब चलेगा। तो आप जब सब लोग मिनकर यह थोड़ा थोड़ा सपोर्ट करेंगे तो शाहिए इस प्राव्लम से आम बहार रिकल सके थे। इतना ही मैं कहना चाहता था, आपका आवार धन्यवाद अभी प्रशनों करते ही समय हम चोड़ेगा। प्रशन अंतर के लिए मैं चाहूंगा कि जो पूचना चाहें करते ही अपना हाथ खड़ा करें मैं महीं पहुच जाता हूं। माई गुर्ण को दुवा एक प्रशन पूच लें एक व्यक्ति और सभी लोग पूचना चाहें जैसे। किसी के मनना कोई प्रशन है तो भूचन चाहता है तो आपना हाथ उपर करें। मैं राजेजी से खुशन चाहता हूं कि गेंट करार व्यक्ति आने के बाद फर्स जैन्यूरी के बाद इंडियन करनी से पर कोई फेक्ट हो सकता है इसके डिवेरियूर्ट के चांसे से। गेंट करार आएगा और पूरी ताकत से जब इंडियूर्ट होगा तो भारत का रुपया गिरेगा। अब तक जो आपने गिरावट लेखिए हैं ये और गिरेगा। और ये सिर्व भारत का ही उप्या नहीं गिरेगा। दुनिया बढ़के तमाम गरीब देशों के मुद्राएं गिरेगी डव्लू ट्यो आने के लाएगा। और इंडियूर्ण के गिरने से बहुत बड़े नुक्सान हो जो आप चाहते ही इंपोर्ट्स बेसे और जानके एक्स्पोर्ट इंकम और कम हो जाएगा। अंडियूर्ण डेशित हमारा बढ़ेगा। तो उतको होने ही वाला है कम्यूट्यो आने के लाएगा। दोस्ता, प्रश्न मैं ही कुछना आपके से आपने कॉंपिटिशन, मेरे साब से आपने कॉंपिटिशन का आपने थो नहीं होता है। आपने नेगेटिव पताया है, पर कॉंपिटिशन का आपने इंडिया में ही देखा कि बहुत जादा पॉस्टिव एफेट्स भी रहा है। पहले L.I.C. सिर्फ हुआ कर देखे तो आप सारे यावे हैं, सारे निवागी कंपनी भी यावे हैं, लिए भी लिया हैं तो L.I.C. अपने इंडिया हैं अच्छी सर्विसेज देखें। यह सकता है कि हाँ, कुछ सेक्टर्स आप कर सकते हैं, कुछ सेक्टर्स को रिजर्व करके लगें, बहुत सहां तक अगर ग्रोगलाइशन करते हैं, इसमें इंडिया अल्रेडी भाहर आ चुकी, बहुत अच्छे से आप ग्रग्स और फार्मसुटिकल्स की बात करें, तो उसमें अच्छा है कि रहन दाक्सी और इंको और अच्छा पर वो कॉम्पेटिशन इले दुशाइदी को और मेंटर को पर फार्मस नागा है, इसमें क्या मुद्ध है तो प्रिके मदब, जितने इंडियों के लोग है इंडुस्तान में, वो एक ही धरिक करते हैं, क्या माद की कॉम्पेटिशन आई, तो देखें कितनी कार आगई, कितना वीडियो आदे, कितना टीवी आगए, यह जो 20% बताया, वो जो इंडुस्तान करते हैं, उसमें ही कॉम्पेटिशन की बाते हो रही हैं, लेकिन यह कितने होते हैं, यह 20% लोग है, और 20% लोग ही यह कहते रहते हैं, कि अगर कॉम्पेटिशन आई, तो हिंडुस्तान में जवर्जस्त यह सब बिक्री होगी, और कान यह जो पता से यह पता हो, दो आगए होगी होगी होगी, लेकिन कितनी लोग ऐसे हैं, वे शुद लोग प्रजस्त लोग प्रजस्ते रहते हैं, वे यह 80% से उसका आपको सोचना है, यह मेरा जवाब यह जवाब दे जवाब होगी होगी, इस में आपको जोड़ होगी, आपने इन्शूरेश्स सेकर की बात तरहीं कि LIC की पॉलिशी खरीदे की ताकत भी भारत तो इन लोगों के लिए अगर इंशुरेंस सेक्टर में कुछ सर्विसेज जादा भी बहतर होगी तो उनके लिए कुछ के जाने राता है लेकिन उनका जो छोटा मोना आधार है वो भी चला जाएगा इस globalization और WTO में जैसे वोग बिचारी कुछ चावल पैदा करते हैं गेमों पैदा करते हैं बजार में बेच लेते हैं कुछ खाने को मिल जाता है लेकिन अब जब विदेशी गेमों और विदेशी चावल उससे सस्ता आजाएगा तो उनका वो आधार भी चला जाएगा आधार यही कहाता है कि किसी sectors को आप बिजर्ब करके रखोते हैं इसमें प्रॉब्लम्टियों कि मैंने आपसे शर्द कहाना नो सिंगल अलिमेंट अफ दिस राफ पाहिए लग कें बी कंसिड़र आज एग्री तिल डा टोटल पैदेशी सेक्टर मानि कोई सेक्टर को आप छोड़ लें और किसी में करना यह नहीं होना सब को ओपन करना प्रॉब्लम इसकी है अगर ऐसा होता कि कुछ सेक्टर में रोग लो और कुछ में कर रहो तो यह नहीं है बहुत अच्छा है लेकिंद इसमें ऐसा संभादा रही है बुलिया इश्चा प्रॉब्लम््लम्र बेग गाश्टर गार्ण मुकर्जी कॉमर्स मिनिस्टर थे प्रणब मुकर्जी कमस मिनिस्टर थे प्रणब मुकर्जी का है अमेरिका मैं टेक्स्टाईल के ऊपर कोटा सिस्टम है वो इसाब से रखन खाफी कपड़ा अमेरिका के बेस्ट है और इंडरिकली दूसरे की कोटा लेके भी इंडिन कपड़ा उडर जाता है अधी एक खुल जाता है तो क्या इंडिन एक्स्टेल को ग्रोथ नहीं मिलेगा अब जिसमें मैं आपसे फुरे में पहल करने कि अनुद बने पर चाहिए तो अमेरिका अपने कोटा सिस्टम को मैंटें रखने वाला है और वो मैंटेंग करने के लिए उनके पास बहुत रास्ते जैसे एक बरता है ना एंटी डम्पिल का यह सबसे बड़ा हजयार उनके पास है आप जाना कपला लेके जाई एक को अमेरिक के अपने जो कानून है इंटर्मार्केट को कंट्रोन करते हैं वो सब कानून रखेंगे गैट के होते हुए क्योंकि उन्होंने कॉंस्टिउशन को ऊपर रखा है गैट को दीचे हो तो अमेरिका आपने किसी भी कानून को बिना बजिनते हुए भी गैट का फाइदा यह जो आपने कोटा की बाती नेक्स लेर से कोटा सिस्टम कटम हो जागा MFA अग्रिमेंट है आपको लगता है कि हम लोग उसको रोग पाएंगे या वो अलगने के बाद फिर हम लोग को उसके विलोग को उसके पाइब प्लाअ मंत्री हैं उन्होंने पहली बार ओप लियंके कहा है कि हम अमरीका की किसी नीटी का विरोद नहीं करें अदि तक भारत के किसी उनके सपोर्ट में आप जितना ज़्यादा आ सके उनका बनाया हुआ खरीज सकें, उनको मदद कुछ दे सकें, एक गाउं, दो गाउं, तीन गाउं आप गोड ले सकेंगे, एक गाउं में जुलाएं हैं, दस गर, वीज गर, उनको मैं मदद करूँगा, चरका चलाने वारा हैं, उनको मैं मदद करूँगा, यह कुछ बनाते है उसको मार्केटिंग करने में आप मदद कर सकेगे तो ये एक सार्थक कॉंट्रियूशन आप अपने देशने करते हैं दीरे दीरे इसमें से कोई बड़ी टाकत खड़ी हो जाए तो शायन हम अपने पास साल में या दस साल में इसके पूरे प्रभाव को प्रभावी कर सकते हैं और दूसरे देशों में इस तरह से शुरू हो तो शायद अच्छा होई सकते हैं उनका जाब दूँआ इस जो रेश होगी ने और एक स्मेंट की होगी और दूसरी ससे की होगी जब तक हिर्दुस्तान के दूप पढ़ेनी के लोग है विच कल्चोर्दी पारामें विच इफेक्ट पारामें जो वीडियो अमें इलेक्ट्रिक मेडिया में पेपड में जब तक और लोग नहीं जागेगे तब तक जो हमारे लोग जो तहते हो वो थो भी आपर जवाब दिया लाए कि सुबे से साम तक अपना लाइवलिवूट कैसे करना उसमें पढ़े होए है किसी को टाइम पर कर दिया अब अंदर मूंति ये मांता हूँ कि इस गंटे पर मैं बहुत खुशकुशा था को कि मैं अगनान था अगनान को अब बहुत बहुत वलाव सुख है अब अब अभ confined को क्या नी बनाया आपक dulu हमारा happinessनेस भी मेरे तुआ झाय भी नहीं है लिए इसको क्या हो सा किसे कह रहो होंके कुछ होने वाला थी हाई भी कुछ होने वाला थी ल donaकिन आप करते जाएए न हमें आपको ख़स्तिया ही, हमारे दिर धिरे हमें, कonie करते जाएगे लिजब हमारे घुश्तिया को महतना घरे क्टिया को काईило और को सुष्छ ना सहेंग तैंजिति को सूनन मेले के बारे में उसके व्कूषण पिर पारे के संख्या बताये तो दोई जोटे चोटे अभियान में चलाते हैं एक को पहले गाम में ऐसे लोगों को इकटा करते हैं जिनको। वायर गता है पढ़ने के खता कंपे जिनकों क्या प्रियुन्स को इसक्राइब की तो कते हैं। दूसरी ट्रेइदिंग होती है फंद बंद्र बंद्र बंद नं में प्रेदिंग की ड्रेणिग में साभुन। Gants Tamte Ban mecha बनान बनान और दूत Duck powder, sorry Jennifer Randamad mecha Ipod पर एक नीज जो कपड़ में लगता है ये पांच शे वस्तूवां बना ला पंदर दिनी सिखा जाती है फिर आगे और बनाने की फ्रेडिम होती है उसमें कुछ हो दस बार है ऐसे ऐसे छोटा छोटा करके पचास साल वस्तूवां सिखाते हैं लगब ती माईडी की ट्रेडिं सब्सक्राइब करने के लिए और बटेजिग हैं और लोगों को पता चले उसके लिए मेले ुईजित करते हैं उसका जानि लिए लेटेस्स स्वानन मेला हमने आई लिद किया हम्रापती महाराश्टी तो उसमें क्या हुआ कि करीब सौ दुखाने हम लगाते हैं सौ से डेर सो दुखाने इनी वोगों की जो ये सब सामन बनाते हैं वह आते हैं, बेचती हैं, बेच कर उंको सीधा पैसा बिलता है अब बार और जादा बनाते हैं Михाथ सो तो ये करते हैं कि मेलों के अलावा हमने bir भंडार से हुए है भारत स्वाना का नाम से ही भंडार है वह भंडार हम की वस्तूर विक्तव चुर्लिक केरा है तींडी का एक तरीका ओर है घर से धर विक्ट्री करवाते हैं। बहुत सारे बेवजकारें जो काम नहीं। वह को केते हम सामन देते हैं, बहुत बेज के हाऊ। तुमको इतने टका है, इस पे भारजन मिल जाए। तो तीन तरीकों से ये सामन पिखते हैं। तो ये तरीकों में एक तरीका है मेला जो नहीं पूछा, अब तक कहीं दिवे पर हम मेले बगा ठीक है, और मेले का रेस्पॉंस बहुत अच्छा होता, लोगों को जो हम ये बताते हैं कि उद्देश ही क्या है इस मेले का, तो इस मेले में इस बार हमें 118 गाओं के 100 इस्टॉ में 118 गाओं में 1 क्रोर 20 लाग पहुंचिया, अब वो क्या करने हाले है, इसको मर्णी प्राइब करने हाले है, जिसको 1000 रुपे ले बिक्री हुए और वो 2000 का माल बनाएगा, जिसको 5000 का माल बनाएगा, ये फिर हम उनको फिर रुटाईगे किसी मेले में, फिर कहीं नहीं का कुछ सामाद मनाया हुआ, यहां हम लाने वाले हैं शौपिंग फेस्टिबल में, आप करीदे लिए तो वो पैसा फिर उनके पास जाएगा, तो इस तरह से दाओं में पैसा पहुंचना शुरू हो जाए, वो अपने पर पे खड़े हो जाए, ये एक बड़ा अकाम है, जो ह इस साव मुद हैं, अगर आप मेंसे किसी को या आप के दोस्को लगे कि ये करने से, तो ये चर्के मेंसे हो लोकी 80 रुप्या रोज का आख गिंटे में कमा सकते हैं, अगर आप किसी को भी इसा लगे तो तो हम तीन दिन के अंदर एक च्छे बना के चर्के के लिए राबज या 6 साव रूपी जय तरविदा वो हम आर्टियों से एक चप्कार ये जुनाओं है उसमें पाते हैं इतना है ये है को हम कर सकते हैं तो साथ हम इदर मैंट क्या कर सकते हैं ये व आप सब बहां आएंगे और व रूपी गलपे वालड राटिर ने सब्सक्षा कर गें आप सब आया करें करें लुद्र को में President इसके लिए हमने क्वालिटी चुक्रीक बनाया है वह क्वालिटी कंट्रोल सेंसरे क्या होता है कि कोई भी आउम में जब प्रोडट्ट बनता है पहली बाद तो बहुत क्वालिटी टेस्ट होने के लिए हमारे आता है हम हमारे हैं quality test करते हैं जब हम satisfy होते हैं तो वो से भारत देश की सरकार की एक laboratory है वहाँ पे जाता है वहाँ testing होता है दो जगें जब testing होके हम confirm हो जाते हैं फिर उसके बाद हम वो market में लागे तो quality का assurance में आप हो देशना हूं कि उसके कभी कोई शिकाइप में आने वाली पहले हम को test करते हैं हम satisfy होते हैं हमारी अपनी laboratory है कोड़े हैं आज़ादी बचाओं आपनोलन जो अभियान हम चलाते हैं उसकी अपनी laboratory ये कोई में वहाँ पर कुणी स्वेड जानिक काम करते हैं और वो सब फ्री सर्विस देते हैं वो सब साइंटिस्ट N.C.L.E. के नैशनल केमिकल लगोरेटी के हैं लेकिन शाम को छे बजे से रात नो बजे तक वो हमारे लिए काम में मदद करते हैं तो वो टेस्ट में मदद करते हैं सरकार की लगोरेटी में टेस्ट करने के बाद ही वो सामान आख के पास आएगा इसके क्वालिटी के बारे में आप दिल्कुल अश्यों दो सब्सक्राइगा यहां कॉम्पटिटिटिव इसलिए होगा कि हमेरे दो तीन दें से दुबई का देख लिया है साधरन से साधरन साभू जो यहां मिलता है हमारा साभू उससे बहुत सस्ता है मैं आपको कल्पना के यह बता दू भारत के रुपए में बात करता है पंदर रुपए का डिरुजों ग्राम साभू पूरे दुबई में से 94% टी एकम का आप दो लाके लिखा लिए पंदर रुपए पहले तो आपको कॉपच फिर रखना पड़ेगा तो कि यह बता मतलब होता है तौटल केंखिम है साभूं बें इस्तैमार किया हुआते हैं आप यहां दुबई में जो अजय बताँ करते हैं इनके घर में उसका टी एपन कंटेंट सेवन्टी को 79% है उसको इसको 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 करता है वो साबुन शाहिद व्र डव ड्रवारी से कब नहीं आता होगा या शाहिद उसने जादे ही आता होगा हमारा साबुन तो 15 रुपर का माने आपके ड्रेkte हो से एक साबुव कर rea तो और चलेगा आपके साबसान के साबुन से दो गोmit और पानी जो है। उस को कहीं की दिरते नी तखीर है। ये क्वालिटी दुनिया मेरा नहीं देना है। कम सब कर नहीं प lange सकते हैं। कि जिसको बुचेंगे एक रच्वावाज या एक कैमी मेरा अता है। साल्ए टे रच्वान साले टीम ग्रह ननीasan वी 75 ग्रैंट कहते हैं 75 ग्रैंट. 75 ग्रैंट 30 ग्रैंट हमारा 1.500 ग्रैंट 15 ग्रैंट ड़ां जबेंट 30 ग्रैंट सामार में उसे अमारी पोश्चित होगी, शायद वो पंत्रे का सोज़े होगा, फ्रेट चार भी लगेगा, अभी आपने पाइट नहीं कि उसमें प्रेट चार इंपा लगेगा, लेगे एक साफुद पर देव दो रूबर से जादा फ्रेट चार भी नगेगा, बहुत अधी पर अभी नगेगा, बहुत बटने तो आपने पाइट कर वाइख हैं, अगर आपने पाइट पर देट गणे कर में तो वेस्ट या ऊर्य वोल्ड मारेट पे, आजकार आज सो स्टेंड़ रहते हैं, एंवारमेंटन राइंटल और क्वालेटी, तो आफ पे यह बहुत अच् तो उसके बारहमें मैं अपकल प्रौन करते हैं या तो इससे गार्ण और मॉलगे बार्तर Gouracht में लेकर जा सकते हैं चाहें एक या कुपूटिफोक्रोट कर सकते हैं लोग मिलके उसमें एक ज़सह कुई अचछार्ण इनिचल इसमट्से टालके कि वर्ड मार्केश में लेके जा सकता हूँ कि आप कहीं भी लेगे जाईए इस पडिक को रिजेक्ट होके आरे की कोई रिजाईश नहीं मैं आपको बोलता हूँ दुनिया में किसी को पॉंसंट में नैचुरन का माने पैदा हुआ कपास ही उस रणका होता है यह किसी को कॉंसेट नहीं है वर्ड में नहीं वो हमने किया है 6-7 कलल तक तो हम पहुँच गया है आने वाले सफ़े में और आड़ी वर्ड में अगर आप इन चीज़ों को लेके वर्ड मार्टेव में उतर जाएं तो आप खाली रात वापन नहीं आएंगे और फूरा हिदुस्तान आपकी मदर से ख़ड़ा क्या करेंगे हाँ अभी हम यह क्या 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 करते है छोड़ थोड़े गाउं में करते है कि जब आपने पता चलेगा कि मांड़री में जाने वाला है तो हम गाउं की संग्या बढ़नेगे अभी हम 118 गाउं में करते है फिर हम क्या करेंगे 300 गाउं में करेंगे क्योंकि मैंने आप से कहा ना पूंजी तो बहुत कम चले 5-6,000 रुपई की पूजी से एक परिवार कड़ा होता है चर्थे के रूप में पाभूं के रूप में भी लगब उतना ही चाहिए तो वो production शुरू हो जाता है और हाथ से होता है machine इस्तेमाल जादा होती है machine का इस्तेमाल अंकम से कम करते है जाती जादा लोगों को कामी तो हम यह करने वाले हैं अभी करते हैं पिर हमें पता चला कि दुबे जाएगा अभी जाएगा तो ठीस सो ठाटारे गाउं का 200 गाउं कर देंगे गाउन का 500 गाउं कर देंगे 500 से 1000 होता चला जाएगा और बेरोद्दारी इतनी है इस देश्र है, कि हमें कभी कमी नहीं होती है लोगों की, हम बोडाते हैं कि 50 लोग आना ट्रेडिक लिए तो 500 लोग आ जाते हैं, फिर हम उन मेंसे 50 चांटते हैं, तो कभी कमी नहीं पढ़ने वाइने हैं, इसलिए उदाओं तो भारत में 6 लाग सब्सक्राइब कर सकते हैं, इसे मार्केट कर सकते हैं, आप समय मुझे अपर आप बात कर सेथा हैं, इसके बात मैं चाहूं कर सरफ 2 प्रस्ट मैं तो अब हो गया है, एक और अनॉंस्मेंट में करना चाहता हूं कि एक कुछ खादी के जो समान जैसे राजी जी ने बताया, यहां पर उप्लंध हैं देखने के लिए आप देख सकते हैं, लेकिन को जो स्राबू और संपू था वो नहीं आप आया, कल सुगरे आ रहा है, तो कल हम देख सकते हैं, कल भी यहां पर सबाव हूंने रखी हैं, शा पर देख से लिए उन्हें वहां सुझे उटल में चर्चा की थी, राजीब जी मैं आप से कोई सवाल नहीं करना है, लेकिन मेरा यह मानना है, यह सुनने के बाद, कि जब चीजे आईगी बाहर से, रोजगारी बढ़े की कुछाद काई, और यह वो लोगों के जो एजुके उसके लिए उसके लिए तो हमारा यही मानना है, कि देखिए जो देश ट्रेड बेस होते हैं, जिनका व्यापार आधार होता है, अर्थ जबस्थाकर, उनके लिए तो यह ग्लोगों को देखा जाए, तो भारत में रोजगार बढ़ेगा, उससे जादा रोजगार खतम होग मैं आपको एक छोटा उधार देता हूं, अभी जो दो रहा है भारत में, एक अमेरिकन कंपनी भारत में आई, उसमें पेपसी कोक नाम से सौब्रिंग लाया, वो सौब्रिंग आने के बाद भारत के हजारों छोटे-छोटे आउटलेट्स बंदो गए, जो नीबू का शुक मार्केटिंग के चलते लोगों को इतनी अकल चली गई दिमाग से कि नीबू की शिकल जी हमेशा पेपसी से अच्छी होती है, संत्रेकरा समेशा अच्छा होता है, और यह मैंने कल मेरी आँखों से देखा, जिन समाज में इतने पढ़े लेटे लोग जो कल सफारी में गए वो पेपसी पी रहे ते फोट पी रहे हैं, मैंने जब उन से का कि आपकी अकल नहीं है, आँखे नहीं हैं, जुन्हां ये सब लेटरीज का रिपोर्ट आगया है कि पेपसी कोग स्लो पॉइंगान है, फिर भी पढ़े लेखे लोग उसको पीने के लिए प्लेरित हो जाएं हम वेरोजगारी आती है, हम उस क्लास में घुलते हैं, जहां पेरोजगारी ठोड़ा होल देखाई देता है, जैसा अक नहीं कार दती हैं, अगर हम थोड़ा हमारा विजन बेहतर चले कोरे और जधा हो जादा लोगना होदे कोटागों हों होद करते हैं को असम अर्मान हैं कि वाएंगे और यह अंदिने में वह दिया करते हैं प्रशी कोगा माँ तोलेट के हैं। हम भूद। ठंडा मिननलब तॉलेट आप तोलेट आप लगते में। आप उससे तोलेट साफ कर सकते हैं, आप अपने खेड के खीणों को मार सकते हैं, आप पेप्सी को घर में इस्पेल कर दिये दें, तो मंच्छा सारी मर जाते हैं, मक्षा सब मर जाती हैं, ये इक वालिटी है पेप्सी और कोप का, फिर भी लोग गटागेट पीते हैं, तो उनका भगवानी मालेक है, और भगवान इंको जितनी दल्ली सब्गी दें, मैं तो लेकिड मैं बता रहा हूं कि ये इस तनी हमारी देश्ट में है, एक वी थो के हम भी के बंगा चाहते हैं हैं, अब कौन होते हैं हमारे पैसे तो प्मी के बंगा चाहते हैं, आप कौन होते हैं एफची को बैं अंदर फॉस्परीग एसे इंद्वता है पर इसके बाध प्रशुन कर सकते हैं नीचे यहीं पर हूं, आप मुझे लेक्निक प्रशुन कर सकते हैं, मैं सिर्फ एक प्रश्म कर ना हूं लूँ कि हमने जो कॉंसेट किया है, वो मास् पॉड़क्शन में, प्रश्म मांसेस का कॉंसेट रहे ह। और उसी से यह आप दो हम शाइट साहर के अपाई यहां नहीं है नहीं है